गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सब। आज की तारीख है 28 अगस्त 2023। reVision UPSC IAS में आपका स्वागत है। तो आज का हम हिंदू Editorialpedia देख लेते हैं। तो सबसे पहला आर्टिकल है Himalayan blunders that are ravaging the Himalayas. वो ब्लंडर्स हिमालय के जिसकी वजह से हिमालयाज पे बहुत ही तबाही तबाही मची हुई है। ठीक है, तो हम देखते हैं क्या है इसमें। तो सबसे पहली बात तो ये है कि भाई देखो, हिमालय जो है एक तरह से पोएटिक इंस्पिरेशन का भी काम करता है। हमें जो है पुरानी संस्कृत के जो पोएट हैं, है ना, वो बहुत ही हिमालय की ब्यूटी से, ग्रैंडोर से बहुत ही प्रभावित थे, हैं, और वो ये कहते थे कि भाई हम इस पोएम में भी इसकी ब्यूटी को हम नहीं लिख सकते हैं, लेकिन भले ही इसकी जो चोटियां हैं बर्फ़ से ढकी हुई हैं, है ना, हमारे दिल में बिल्कुल बसी हुई हैं, लेकिन ये हमें रिकॉग्नाइज़ करना बहुत ही ज़रूरी है कि इनकी जो ग्लोरी है वो धीरे धीरे फेड होते जा रही है। क्यों? क्योंकि एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है। तो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन की अगर हम बात करेंगे तो जो पहाड़ियाँ हैं जो कि स्नो पीक्ड जो इनकी चोटियाँ हैं, इनके जो नीचे हैं, ये पूरी तरह से बैरन हो चुकी है, है ना। और ये दिखलाता है किस तरह से जो एरिया है, यहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो डिस्ट्रॉय होते जा रहा है। और दूसरी अगर हम बात करें फ्लॉड डेवलपमेंट की, तो जो बार बार डिज़ास्टर हो रहे हैं, जैसे कि ब्रिज, रोड, सड़कें हो गई, बिल्डिंग्स हो गई, वो पावरफुल बहुत ही तगड़ी तगड़ी नदियों के द्वारा वो बह दी जा रही हैं, वॉश्ड आउट हो जा रही हैं। ये भी एक दिखा दिखलाता है किस तरह से जो है हमारी डेवलपमेंट की जो अप्रोच है हाईली सेंसिटिव इकोलॉजिकल चेंजेस को हमें ध्यान में रखते हुए हमें करनी चाहिए थी। फिर उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करें, ये ऐसी हिल स्टेट हैं जो कि बहुत ही रिपीटेड ट्रेजिडीज़ फेस कर रही हैं, जैसे कि लैंडस्लाइड हो गई, रोड ब्लॉकेज हो गई, इंफ्रास्ट्रक्चर कोलैप्स हो गया, है ना, ये बहुत ही कॉमन वहाँ पे होते जा रहा है। फिर डिवास्टेटिंग इंसिडेंट भी वहाँ पे हुए हैं, जैसे कि आपकी रोड्स जो कि ब्लॉक कर दी गई थी लैंडस्लाइड के द्वारा, चमोली में जोशीमठ सिंक हो गया, है ना, डूब गया था। और आपके चंबा में जो है वो सड़क जो थी वो गड़ गई थी, ज़मीन के अंदर धंस गई थी। आपके चार धाम रूट में एक्सीडेंट हो गए, है ना, बहुत सारे फैसिलिटीज़ हो रही हैं, जितने भी ऑल वेदर रोड्स हैं उनको बहुत ही खतरा इसमें हो रहा है। फिर आप इंस्टीट्यूशनलाइज पैराडिग्म की अगर आप बात करोगे, जो डेवलपमेंटल मॉडल है ऐसे इकोलॉजिकल फ्रेजाइल रीजन में जो हमने चुन रखा है वो बहुत ही फ्लॉड है, क्योंकि वो इन चीज़ों को ध्यान नहीं हम रख पा रहे हैं कि इस रीजन की एनवायरमेंटल वल्नरेबिलिटीज़ क्या हो सकती हैं। हमें डेवलपमेंट उस हिसाब से करनी चाहिए वहाँ के एनवायरनमेंट को ध्यान में रखते हुए, है ना। तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि हम अवेयरनेस, जागरूकता हम लेकर आए स्टूडेंट्स में, पब्लिक में कि नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस बहुत होते हैं अगर आप unsustainable development practices in areas में आप करते हो तो। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की अगर हम बात करें कि भाई हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट को एंकरेज करना वो होगा, उसमें हमें ध्यान रखना होता है कि किसी भी रीजन की इकोलॉजिकल बैलेंस बहुत ही ज़रूरी होता है ताकि और भी ज़्यादा उस वहाँ के एरिया में डैमेज ना हो और वहाँ पे लोगों को भी सुरक्षा प्रदान हम कर सकें। फिर हमें कल्चरल सिग्निफिकेंस की भी हमें बात करनी चाहिए। देखो भाई, उत्तराखंड जो है, उत्तराखंड को हम देवभूमि कहते हैं, लैंड ऑफ the gods वो कहलाती है क्योंकि वहाँ की स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा है। इसलिए इसकी वजह से और भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है कि हम वहाँ की नेचुरल ब्यूटी को प्रोटेक्ट करें और वहाँ की लोग जो रह रहे हैं उनकी ज़िंदगी को भी हम बचा के रखें। इसलिए बहुत ही ज़रूरत है कि हम ऐसे एडेप्टिव मेजर्स लेकर आएँ, जैसे कि आपका वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर आप अच्छा कर लो, वहाँ का अर्ली वार्निंग सिस्टम जो पहले ही हमें बता दे कि भाई लैंडस्लाइड होने वाली है, है ना, एनवायरमेंटल फ्रेंडली पॉलिसीज़ ऐसी हों जिसकी वजह से हम नेचुरल डिज़ास्टर्स को हम मिटिगेट कर पाएँ, रोक पाएँ, है ना। और यूथ को पार्टिसिपेट हमें करना कराना होगा। हम स्टूडेंट्स को एस्पायर करें कि भाई उनका बहुत ही मुख्य रोल है कि वो सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को आगे चल के लेकर भी आएँ और जागरूकता भी फैलाएँ कि ताकि हमारी फ्यूचर जनरेशन जो हो वहाँ पे आराम से शांति से रह पाएँ। तो road project bypassing the rules देखते हैं। तो पहली बात रोड रोड प्रोजेक्ट से अगर बात करते हैं तो चार धाम महामार्ग विकास परियोजना आता है सी एम वी पी। तो एक ही मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जिसका मेन मकसद था कि भाई वो वहाँ की सड़कों को चौड़ा कर देगा और डबल लेनिंग कर देगा 900 किलोमीटर सड़कें जो हैं गढ़वाल और कुमाऊं रीजन की उत्तराखंड में, ठीक है। डिजाइंड जो हुआ है with a 12 metre width and paved shoulder D L P S to enhance accessibility and promote tourism. तो चार धाम विकास परियोजना की बात वो करते हैं। फिर कह रहे हैं कि भाई एनवायरमेंटल इम्पैक्ट, इसका एनवायरमेंटल इम्पैक्ट क्या हुआ है, इस प्रोजेक्ट की वजह से बहुत सारे सौ हज़ार जो है पेड़ जो हैं वो बेचारे लॉस हो चुके हैं। बहुत सारा हमारा जो फॉरेस्ट की जो ज़मीन है, फर्टाइल टॉप सॉइल है हिमालय रीजन की, वो तबाह हो चुकी है। इसकी वजह से जो है ह्यूमंस और एनिमल लाइफ्स भी लॉस हो रही हैं और बहुत सारे जो वेस्ट जनरेट हो रहा है पोल्यूटेड वाटर रिसोर्सेज की वजह से। फिर लीगल रिक्वायरमेंट भी इन्होंने ये कह रहे हैं कि भाई इन्होंने जो है लीगल रिक्वायरमेंट भी इग्नोर कर दी है। तो लॉ के अकॉर्डिंग जो है प्रोजेक्ट जो है एक्सीड कर रहा है सौ किलोमीटर रिक्वायर, मतलब बेसिकली लॉ के अकॉर्डिंग ये है कि भाई अगर सौ किलोमीटर ज़्यादा प्रोजेक्ट है तो आपको एनवायरमेंटल क्लियरेंस लेनी पड़ेगी, लेकिन ऐसे कानून जो हैं ये बाईपास कर दिए जाते हैं ऐसे एम्बिशियस प्रोजेक्ट के लिए। तो C M V C M V P project जो है इसको डिवाइड कर दिया गया तिरपन स्मॉलर प्रोजेक्ट में और हर प्रोजेक्ट जो है सौ किलोमीटर से नीचे रखा गया। इसका फ़ायदा इनको क्या रहा कि ये एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट से बचने के लिए, तो भाई सौ किलोमीटर को उन्होंने छोटा छोटा कर दिया, आपको लॉ आपको क्लियरेंस लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। फिर है वेनिशिंग ग्रीन स्पेसेस, जो गहरे जंगल हैं जैसे कि चंबा हो गया, आपका अग्रखल मलेठा हो गया, रुद्रप्रयाग हो गया, चमोली हो गया उत्तराखंड में, ये धीरे धीरे डिसअपेयर होते जा रहे हैं क्योंकि वहाँ पे C M V P project Char Dham Mahamarg Vikas Pariyojana चल रही है।
फिर प्रोटेक्टेड एरिया की अगर आप बात करोगे, खासकर भागीरथी इको सेंसिटिव जोन की अगर आप बात करोगे, तो भागीरथी इको सेंसिटिव जोन जो है वो 100 किलोमीटर तक जाता है और ये अभी तक इकलौता ऐसा है जो कि लास्ट अनटच्ड स्ट्रेच है गंगा नदी का, और इसको प्रोटेक्शन मिली हुई थी एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 2012 में। तो अब कंट्रोवर्शियल अप्रूवल्स भी जैसे कैसे आ रहे हैं कि भाई अगर आप C M V P project आप लेकर आ रहे हो तो जो, जो अप्रूव्ड जोनल मास्टर प्लान है और जो डिटेल्ड ई आई ए है, इस ज़रूरत थी इन दोनों चीज़ की, ई आई ए की और जोनल मास्टर प्लान की ज़रूरत थी, खासकर इस, इस एरिया के लिए, भागीरथी इको सेंसिटिव जोन के लिए। भले ही सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन भी दी थी कि भाई आप इसको मान लो मान लो, लेकिन जोनल मास्टर प्लान जो है बहुत ही जल्दी जल्दी अप्रूव कर दिया गया और डिटेल्ड ई आई ए जो था वो कंडक्ट ही नहीं कराया गया। एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट उन्होंने कंडक्ट ही नहीं करा और जो जोनल मास्टर प्लान था वो उन्होंने क्या किया, जल्दी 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 जो है लागू करा दिया। तो मतलब बेसिकली हुआ क्या कि भाई ये जो आपका भागीरथी इको सेंसिटिव जोन का जो अप्रूवल प्रोसेस था कि जो कमेटी बनाई गई थी, है ना, वो स्टेट ऑफिशियल्स के द्वारा ओवरसीइंग करनी, मतलब स्टेट ऑफिशियल वहाँ बैठने थे, लेकिन उन्होंने क्या किया कि उन्होंने ज़्यादा अच्छा डिस्कशन सजेशन कुछ रखे नहीं और जल्दीबाजी में इसको बस पास कर दिया गया। इसकी वजह से वहाँ के जो डिओडर के पेड़ हैं और जो माउंटेन की जो स्लोप्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा रिस्क में आ चुकी हैं, क्योंकि सड़क को वो चौड़ा कर रहे हैं। एनवायरमेंटल कंसर्न्स की हम अगर बात करें कि अगर जिस तरह से रोड सड़क जो है आगे आगे बढ़ते रहेगी, इस, इसकी वजह से वहाँ का इकोलॉजिकल बैलेंस जो है रीजन का वो बहुत ही डेलिकेट जो इकोलॉजिकल बैलेंस है वो बहुत ही खतरे में आ चुका है। ना कि सिर्फ नेचुरल लैंडस्केप लेकिन साथ में वहाँ का गंगा नदी का जो रिवर फ्लो है उसके ऊपर भी खतरा आ चुका है। तो लेसन्स क्या है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के? ऐसी सिचुएशन जो देखो भाई वो हाईलाइट करती है कि हमें बैलेंस डेवलपमेंट हमें रखनी ही होगी एनवायरमेंटल प्रिजर्वेशन के लिए, है ना, कि हमें एनवायरनमेंट को प्रिजर्व भी करना है और हमें बैलेंस डेवलपमेंट भी रखनी है और हमें ये भी ध्यान रखना है कि जो भी प्रोजेक्ट हम पास कर रहे हैं वो लीगल रिक्वायरमेंट और पूरी तरह से असेसमेंट के बाद ही पास हो। यूथ और अवेयरनेस की हम पहले ही बात कर चुके हैं, है ना। अब इंपॉर्टेंस क्या है लीगल सेफगार्ड की, भाई हम क्यों कह रहे हैं, ये जो केस है स्पेशल वाला केस जो है ये हमें दिखलाता है किस तरह से जो रोबस्ट लीगल फ्रेमवर्क की हमें ज़रूरत है, है ना। और ओवरसाइट बहुत ही अच्छी होनी, ओवरसाइट मतलब निगरानी बहुत अच्छी होनी चाहिए ताकि ऐसी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ कहीं अनचेक्ड ना हो जाए। अनचेक्ड मतलब बिना किसी रुकावट के बस वो चलती जाए, कोई उसको देखने वाला ना हो, जिसकी वजह से एनवायरनमेंट हार्म हो जाए। तो हमें लीगल स्टैंडर्ड्स की बहुत इंपॉर्टेंस को हमें समझना होगा और लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशंस भी हमें ध्यान में रखने होंगे, क्योंकि अगर आप ऐसे एनवायरमेंटल जो कंसर्न है कि भाई वहाँ पे दिक्कत आने वाली है, आपको पता है, अगर आप उनको इग्नोर मारोगे तो उसका कॉन्सिक्वेंसेस जो होंगे वो इरिवर्सिबल डैमेज के होंगे, वो कभी भी वापस आप सही नहीं कर पाओगे। उनकी वजह से वहाँ की लोकल कम्युनिटी के ऊपर भी असर पड़ेगा, बायोडाइवर्सिटी के ऊपर असर पड़ेगा और ओवरऑल जो है पूरे इकोसिस्टम के ऊपर असर तो पड़ना ही है। तो अब अनआंसर्ड क्वेश्चंस जो है वायलेशंस के देखते हैं। तो भाई कॉन्ट्राडिक्टरी, पहला पॉइंट है कॉन्ट्राडिक्टरी रोड स्टैंडर्ड्स। तो मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट का जो डिसीजन था कि भाई वो वहाँ की सड़क जो है चौड़ी कर दें, वो खुद की ही जो उनकी नोटिफिकेशन है उसको वो कॉन्ट्राडिक्ट करती है। उनकी नोटिफिकेशन थी, वो एक्नॉलेज कर रहे थे कि भाई हिली टेरेंस में जो स्लोप है वो डिस्टेबलाइज हो रही है ऐसी सड़कों से, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने भी रिकॉग्नाइज़ किया था इस कॉन्ट्राडिक्शन को और डायरेक्ट किया था मिनिस्ट्री ऑफ रोड को कि भाई आप अपनी ही नोटिफिकेशन 2020 में, सितंबर 2020 में जो आई थी उसको फॉलो करो, लेकिन बाद में गवर्नमेंट ने इसको अप्रूवल दे दी और वो आगे बढ़ा दिया। फिर कुछ अनआंसर्ड क्वेश्चंस हैं, जैसे कि क्वेश्चंस भी बहुत सारे अराइज हुए थे, जैसे कि भाई आप रोड विड्थ रिक्वायरमेंट जो होती है डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा ये जो पुटअप हुई थी उसके, उसके बारे में, और क्या D L P S design जो है वो बेटर है स्ट्रेटेजिक रोड्स के लिए, है ना। तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो कि अभी भी पारित, अभी भी दिमाग में है, जो कि अभी अप्रूवल मिलते वक्त ये शायद क्लियर नहीं करे गए हैं। फिर है भागीरथी इको सेंसिटिव जोन की कैरिंग कैपेसिटी क्या है। देखो भाई, भारी, भागीरथी इको सेंसिटिव जोन जो है एक प्रोटेक्टेड एरिया है, बल फिर भी इसकी कैरिंग कैपेसिटी जो है वो बढ़ा दी गई, खासकर tourist traffic was increase for the tourist traffic despite the need for vehicular traffic regulation. भाई वहाँ पे आपको व्हीकल ट्रैफिक रेगुलेशन करना चाहिए था, आपने वो तो किया नहीं, टूरिस्ट की ट्रैफिक को आपने बढ़ा दिया, वहाँ की कैपेसिटी को बढ़ा दी, तो कैरिंग कैपेसिटी जो है बाकी श्राइन्स की भी बढ़ा दी गई। भले ही वहाँ के जो एक्सपर्ट हैं वो कह रहे हैं कि भाई इससे जो वहाँ का एरिया है वो ओवरबर्डन हो जाएगा। तो ये एक केस बनता है टूरिज़्म वर्सेस एनवायरनमेंट का भी, कि इस तरह से गवर्नमेंट का जो डिसीजन था कि आप वहाँ की कैरिंग कैपेसिटी मतलब क्षमता, कितने लोगों को वो एक साथ समझा संभाल सकते हैं, और आपने एक तरफ कैरिंग कैपेसिटी बढ़ाई है, दूसरी तरफ सड़कें जो है आपने चोरी कर दी है, है ना। क्यों? क्योंकि आप टूरिज़्म को बढ़ाना चाह रहे हो, है ना। अब टूरिज़्म बढ़ रहा है तो इससे एक क्वेश्चन रेज हो रहा है कि भाई क्या आप अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट को एनवायरमेंटल प्रिजर्वेशन के साथ बैलेंस कर पाओगे? एक तरफ आपकी इकोनॉमी है, एक तरफ आपका एनवायरनमेंट है, आपको इन दोनों को बैलेंस करना पड़ेगा, जो कि शायद हमें नहीं लग रहा है कि हो पा रहा है। अब हम करते हैं रीअसेसमेंट और सुप्रीम कोर्ट का रोल के बारे में देखते हैं। तो जो स्टेट गवर्नमेंट है और जो सुप्रीम कोर्ट है, अब वो कंसिडर कर रहे हैं कि इस इनकी जो कैरिंग कैपेसिटी है इनको रीअसेस करें, क्योंकि अभी फ़िलहाल एनवायरमेंटल हमें रीसेंट सिग्नल्स मिले हैं किस तरह से वहाँ पे तबाही तबाही मच रही है। तो फिर से वो वापस बैठ रहे हैं कि भाई सोच रहे हैं कि यार क्या हम इनकी कैरिंग कैपेसिटी कितनी वहाँ की क्षमता है उनको हम दोबारा से रीअसेस करते हैं। तो इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरियाज़ की अगर बात करोगे तो भी पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है, उन्होंने भी एम्फेसाइज़ किया था कि जो इकोलॉजिकली सेंसिटिव रीजन जैसे कि जोशीमठ है, मसूरी है, धनौल्टी है, उसके लिए बहुत ही खास कंसिडरेशन हमें रखना होगा, ध्यान देना होगा और वहाँ की एनवायरमेंटल इंटरेस्ट पे हमें ज़्यादा फोकस करना होगा रेदर की इकोनॉमिक गेन्स। ठीक है, तो वहाँ के एनवायरनमेंट पे हमें ज़्यादा ध्यान देना है, ना कि सिर्फ इकोनॉमिकल गेन्स। ये पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने भी कहा। फिर है there is a need for scientific approach also, यानी जो कॉम्प्लेक्स हिमालयन इकोसिस्टम है उसके लिए हमें बहुत ही मेटिकुलस अप्रोच चाहिए। मेटिकुलस मतलब बहुत ही छोटी-छोटी बारीकियों पे ध्यान देते हुए हमें वहाँ की डेवलपमेंट करानी पड़ेगी ताकि वहाँ का एनवायरनमेंट और इकोनॉमिक एस्पेक्ट दोनों को हम एक साथ आगे बढ़ा पाएँ। फिर है लेसन्स फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी है।
भाई ऐसी सिचुएशन जो है ये बार बार अंडरस्कोर करता है कि किस तरह से हमें बैलेंस बनाना पड़ेगा डेवलपमेंट का एनवायरमेंटल प्रिजर्वेशन के साथ। ठीक, फिर है यूथ का रोल और एडवोकेसी। जो एस्पायरिंग स्टूडेंट्स हैं वो बार बार जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट को आप एडवोकेट करें और लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस को भी हमें ध्यान रखना होगा कि किस, ताकि इनका long term consequences local community या फिर इकोसिस्टम हेल्थ के ऊपर ज़्यादा असर ना पड़े। तो हम नेक्स्ट आर्टिकल करते हैं, India's Rohingya refugee children are not criminals, ये ये कह रहे हैं, है ना, ये आर्टिकल का नाम है। तो हुआ क्या, ट्रेजिक एक इंसिडेंट हुआ कि भाई क्या हुआ, जुलाई में पाँच महीने का जो बच्चा है जो कि एक रोहिंग्या रिफ्यूजी को पैदा हुआ था, वो डिटेंशन सेंटर में वो बेचारा नहीं रह पाया, गुजर गया। और होल्डिंग सेंटर इन जम्मू में, या फिर या तो इसको आप डिटेंशन सेंटर कह लो या फिर होल्डिंग सेंटर कह लो जम्मू में, ठीक है। तो ये कह रहे हैं, ऑथर कह रहे हैं। तो वायरल वीडियो एविडेंस भी आया, फिर एक वीडियो है जो कि वायरल हो गई जिसने दिखाया कि इस तरह से पुलिस जो है tear gassing a small congested area within the holding centre, किस तरह से वहाँ पे गैस बम फेंक रही थी, है ना। इसमें ये भी दिखाया कि वहाँ पे रिफ्यूजी वुमेन थी, बच्चे थे, एक ही कन्फाइंड स्पेस के अंदर, छोटे से स्पेस के अंदर। तो यूज़ ऑफ टीयर गैस, तो पुलिस ने वहाँ के टीयर गैस शेल्स को यूज़ किया एक बंद एरिया में, इसकी वजह से वहाँ पे पैनिक हुआ, डिस्ट्रेस हुआ रिफ्यूजीज़ के दौरान, है ना। और वीडियो ने ये भी कैप्चर किया वहाँ की महिलाओं की चीखें और बच्चे जो किस तरह से डर से भाग रहे थे। तो ऑफिशियल रिस्पॉन्स क्या आया, वहाँ का जो एसएसपी है कठुआ का, इन्होंने ये माना कि भाई वहाँ पे टीयर गैस जो थी कन्फाइंड स्पेस में हमें नॉर्मली यूज़ नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन इन्होंने ये भी मना किया कि टीयर गैस की वजह से वहाँ के इन्फेंट की मौत नहीं हुई है। तो फिर रोहिंग्या रिफ्यूजी का बैकग्राउंड क्या है अगर हम देखें तो रोहिंग्या पीपल जो है म्यांमार से आए हैं और most among the most persecuted communities हैं ग्लोबली। अगर आप एथनिक और रिलीजियस रीज़न की वजह से बात करोगे तो सबसे ज़्यादा परसिक्यूटेड कम्युनिटीज़ में आते हैं। डिटेंशन की कंडीशन की अगर हम बात जानें तो रिफ्यूजीज़ जो है एक होल्डिंग सेंटर में है। ये पहली बात हमें पता होनी चाहिए, कोई क्रिमिनल्स नहीं है, प्रिजनर्स नहीं है, लेकिन ये डिस्प्लेस्ड पीपल है, मतलब वहाँ के देश ने इनको डिस्प्लेस कर रखा है, वहाँ से हटा रखा है, जो कि रिफ्यूज मांगने आए थे और सेफ्टी मांगने आए थे। अब इनका ब-, इनका वल, एक, एक तरफ तो वल्नरेबल स्टेटस है और दूसरी तरफ जो है इनको टीयर गैस से भी एक्सपोज करा जा रहा है, ऐसा ऑथर कह रहे हैं। तो यहाँ पे एक ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न आती है। जो ये ऐसा इंसिडेंट जो है ये दिखलाता है किस तरह से हमें हमारा एक बहुत ही सेंसिटिव नेचर होना चाहिए जब भी हम रिफ्यूजी की पॉपुलेशन को हम हैंडल करें, और बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट और केयर के साथ ही हमें उनको हैंडल करना चाहिए। तो फिर है प्रोटेक्शन ऑफ वल्नरेबल ग्रुप्स। अगर आप इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन स्टैंडर्ड्स की बात करोगे वो भी यही कहते हैं कि भाई आप जो है इंश्योर करो जो भी आपके पास रिफ्यूजीज़ आ रहे हैं उनका आप ध्यान रखो, खासकर वुमेन और चिल्ड्रन ऐसे होल्डिंग सेंटर्स में। फिर इम्पोर्टेंस ऑफ इन्वेस्टिगेशन, तो इन, ये जो ऐसा इंसिडेंट जो होता है ये भी, ये भी दिखलाता है किस तरह से हमें थोरो इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत होती है ऐसे इंसिडेंट में, ताकि हम को ये बिल्कुल मान पाएँ और ये एसर्टिंग कर पाएँ कि फ्यूचर में कभी ऐसे इंसिडेंट नहीं होंगे। फिर है एडवोकेसी फॉर रिफ्यूजी राइट्स। ऐसे इंसिडेंट ये भी दिखाता है किस तरह से हमें अवेयरनेस कैंपेन जो होंगे हमें फैलाने होंगे ताकि रिफ्यूजीज़ की राइट्स को और डिग्निटी को हम वापस ला पाएँ। ह्यूमैनिटेरियन चैलेंजेस के बारे में भी ध्यान दिलाता है। ऐसे इंसिडेंट जो होता है ये भी दिखलाता है किस तरह से चैलेंजेस जो हैं दोनों होस्ट कंट्रीज़ और रिफ्यूजीज़ फेस कर रही हैं इन इन रिफ्यूजीज़ को सिक्योरिटी, रिसोर्सेज और सूटेबल कंडीशन प्रोवाइड करने में। तो एक तरह से ह्यूमैनिटेरियन चैलेंजेस को भी दिखलाता है। और ग्लोबल पर्सपेक्टिव की बात करें कि ऐसा इंसिडेंट जो होते हैं, जब ऐसे इंसिडेंट हो जाते हैं ये भी दिखलाते हैं कि लार्जर ग्लोबल इशू जहाँ पे जो है वनरेबल पॉपुलेशन जो है किस तरह से मिस ट्रीटमेंट फेस करती हैं और निगलेक्ट फेस करती हैं जब वो एक सेफ्टी और रिफ्यूज के लिए किसी भी देश को क्रॉस करके दूसरे देश में जाती है, तो ये बहुत सारे मिस ट्रीटमेंट और निगलेक्ट को उनको फेस करना पड़ता है। तो सिक्स ईयर्स दे फ्लैड, तो ये कह रहे हैं कि छः साल हो चुके हैं जब से वो वहाँ से गए थे। तो सिक्स ईयर्स सिंस एट्रोसिटीज़, तो 25 अगस्त की अगर हम बात करें तो 25 अगस्त जो है छः साल पूरे करता है जब से म्यांमार मिलिट्री जो थी इन्होंने मास एट्रोसिटी शुरू करी थी रोहिंग्या के खिलाफ, खासकर कहाँ पे म्यांमार में क्या उनसा रखाइन स्टेट में। ऐसी जीनोसाइडल अटैक जो हुए थे अगस्त 2017 में शुरू हुए थे, जिन्होंने सात लाख सत्तर हज़ार रोहिंग्यास को फोर्स कर दिया था कि वो अपने घर बार छोड़ के कहीं और चले जाएं। फिर रिफ्यूजीज़ इन इंडिया की अगर हम बात करें, इनमें से जो गए थे सात लाख सत्तर हज़ार में से बीस हज़ार रोहिंग्या रिफ्यूजीज़ जो हैं वो भारत में आ गए। उनके पास खासकर U N S C R, human right United Nation के U N S C R cards भी हैं जो कि इनको वैलिडेट करते हैं कि ये रिफ्यूजीज़ हैं और ये प्रोटेक्शन के लिए आ रहे हैं। ठीक है, कार्ड्स इनके पास हैं। फिर है होल्डिंग सेंटर इन जम्मू, और एक जम्मू के अंदर एक स्पेसिफिक होल्डिंग सेंटर बनाया गया है। पहले ये जेल हुआ करता था, अब इसको होल्डिंग सेंटर कह रहे हैं, जिसमें ढाई सौ रोहिंग्या रिफ्यूजीज़, खासकर इसमें वुमेन भी हैं, बच्चे भी हैं, 2021 मार्च से इनको कन्फाइन कर रखा है। और रिफ्यूजीज़ एज क्रिमिनल्स की अगर हम बात करें तो बहुत दिक्कत यह है कि भाई रिफ्यूजीज़ को क्रिमिनल्स की तरह ट्रीट किया जा रहा है, भले ही वो वहाँ की वहाँ हमारे देश में आए हैं सेफ्टी और रिफ्यूज मांगने, है ना। चूँकि इनको कन्फाइन करा गया है एक पुराने जेल के अंदर, भाई पहले वो जेल ही था ना, अब आपने जेल से बस नाम बदल के होल्डिंग सेंटर कर दिया है, इसका मतलब ये तो नहीं कि भाई वो जेल की प्रॉपर्टीज़ उसकी चली गई। तो ये भी क्वेश्चन वो रेस कर रहा है कि किस तरह से उनके साथ बर्ताव किया जा रहा है, उनके ट्रीटमेंट, उनके राइट्स को लेके। प्रिजन लाइक कंडीशन की अगर हम बात करें तो जो रिफ्यूजीज़ हैं वो ऐसी फैसिलिटी में रह रही हैं जो कि जेल जैसा है। इसकी वजह से बार बार हमें कंसर्न रेज हो रहा है कि भाई उनकी वेलबींग और डिग्निटी के बारे में हमें सोचना पे मजबूर होना पड़ रहा है। रिस्ट्रिक्टेड मूवमेंट की अगर हम बात करें तो भाई देखो रिफ्यूजीज़ का जो मूवमेंट है वो नॉर्मली रिस्ट्रिक्टेड है।
वो ज़्यादा घूम फिर नहीं सकते, इधर उधर जा नहीं सकते। इसकी वजह से उनके ये भी क्वेश्चन रेज हो रहे हैं उनकी फ्रीडम के ऊपर, और क्या वो अपनी ज़िंदगी जो है बेसिक ह्यूमन राइट्स के साथ जी पाएंगे नहीं जी पाएंगे, ये भी क्वेश्चन बार बार रेज हो रहे हैं क्योंकि वो उनकी मूवमेंट जो है वो रिस्ट्रिक्टेड है। फिर हम बात करते हैं वो बच्चे जो कि डिटेंशन में हैं। सबसे मुश्किल बात यह है कि भाई वो बच्चे जो बच्चे देखो भाई ऑलरेडी एक वल्नरेबल पॉपुलेशन का एक ग्रुप होता है, है ना, उनको एक तरह से प्रिजनर की तरह रखा गया है डिटेंशन सेंटर्स में, ऐसा ऑथर कह रहे हैं। फिर है शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये सिर्फ हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ग्लोबली भी जो है ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम ये इंश्योर करें कि वहाँ के जो रिफ्यूजीज़ हैं, खासकर बच्चे जो हैं वहाँ वो सर्वाइव कर पाएँ और उनकी वेलबींग पे भी हम ध्यान दें। फिर है एथनिक क्लींजिंग फियर। भाई देखो रोहिंग्या रोहिंग्या रिफ्यूजीज़ जो है वो अभी भी जो है एथनिक क्लींजिंग का शिकार हो रहे हैं, मतलब पूरी पूरी रेस जो है ख़त्म हो जाए, है ना, इसकी वजह से वो और ज़्यादा वल्नरेबल है और इसकी वजह से चूँकि वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है और भी अर्जेंसी है कि हम ये कोशिश करें कि वो सब सेफ रहें। फिर हमें ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच पे ध्यान देना होगा कि जो भी हम रिफ्यूजीज़ के साथ जिस तरह से भी हम बर्ताव करें वो जो वो ह्यूमैनिटेरियन प्रिंसिपल्स को फॉलो करे, जिसमें आपका बेसिक राइट आता है, उनको प्रोटेक्शन आती है और डिग्निटी उनकी सबसे ज़रूरी है, डिग्निटी आती ही आती है। फिर है एडवोकेसी फॉर रिफ्यूजीज़। भाई देखो हमें ये इशू को बार बार समझना होगा ताकि हम फ्यूचर लीडर्स को इंस्पायर कर पाएँ कि भाई वो रिफ्यूजी की राइट्स को और वो समझ पाएँ और उनके लिए ज़्यादा ह्यूमन ट्रीटमेंट के लिए प्रोविजंस आगे चल के भविष्य में ला पाएँ। और इसके लिए हमें ऑब्वियस सी बात है कि ग्लोबल सॉलिडारिटी सॉलिडारिटी की बहुत ज़रूरत है और उनको एम्पैथेटिकली, एम्पैथी की तरह ट्रीट करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि उनके राइट्स को हम रिस्पेक्ट कर पाएँ। ठीक है, ग्लोबल सॉलिडारिटी की भी हम बात करेंगे इसमें। तो detention under the Foreigners Act की अगर हम बात करें तो भाई इंडिया के एब्सेंस, पहली पहला पॉइंट इसमें यह है कि भाई absence of domestic laws on refugees, है ना। इंडिया के पास कोई भी कंसिस्टेंट पॉलिसी और डोमेस्टिक लॉ नहीं है रिफ्यूजी या एसाइलम सीकर्स के, के लिए। इंडिया सबसे ज़रूरी बात यह है कि उन्नीस सौ इक्यावन का जो रिफ्यूजी कन्वेंशन है और 1967 का जो प्रोटोकॉल है उसको भी इंडिया ने साइन नहीं कर रखा है, है ना। और रिफ्यूजीज़ जो है अभी भी इलीगल इमिग्रेंट्स के तौर पे कैटेगराइज होते हैं और वो फॉरेनर्स एक्ट 1946 के अंतर्गत आ जाते हैं। ठीक है, तो इंडिया ने साइन नहीं कर रखे ना तो 1951 रिफ्यूजी कन्वेंशन और 1967 प्रोटोकॉल। फिर है फॉरेनर्स एक्ट इम्प्लीकेशन। चलो मान लेते हैं फॉरेन एक्ट के अंदर आ भी गया तो क्या है, क्योंकि भाई देखो फॉरेनर एक्ट जो होता है वो ग्रांट करता है unchecked executive power against foreigners including refugees. अब ये खासियत है, जैसे ही अब वो रिफ्यूजीज जो है हम रिफ्यूजीज़ तो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हैं, इनको इलीगल इमिग्रेंट हमने कंसिडर कर लिया है। इलीगल इमिग्रेंट जैसे ही हमने कंसिडर करा है वो सब के सब फॉरेनर एक्ट के अंतर्गत आ गए हैं। अब फॉरेनर एक्ट के अंदर अगर आ भी गए तो भाई क्या सर क्या, तो अगर फॉरेनर एक्ट के अंदर आ जाते हैं तो इसका ये होता है कि भाई पूरी की पूरी एग्जीक्यूटिव के पास बहुत तगड़ी पावर आ जाती है कि वो फॉरेनर्स के खिलाफ, और उस फॉरेनर्स में रिफ्यूजीज आ जाते हैं, जिसके अंतर्गत वो एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेंशन कर सकते हैं सेक्शन थ्री टू ई के अंतर्गत, और क्रिमिनल इम्प्रिजनमेंट कर सकते हैं section fourteen fourteen A B C, और डिपोर्ट भी कर सकते हैं सेक्शन थ्री टू सी। तो ये जो इन्होंने डिटेंशन कर रखी है ये कर रखी है सेक्शन थ्री टू ई के अंतर्गत, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाती है हमारी ब्यूरोक्रेसी, और इसके अंतर्गत उसको वो यूज़ करते हुए उनके खिलाफ वो एक्शन ले सकते हैं। फिर है रिफ्यूजीज़ एट रिस्क। तो अगर आप रजिस्टर्ड रिफ्यूजीज़ की बात करोगे जो कि रिकॉग्नाइज हो चुके हैं यूएनएचसीआर के द्वारा, भाई देखो यूएनएचसीआर ने रिकॉग्नाइज कर दिया है कि भाई ये रिफ्यूजीज़ हैं, फिर भी वो इंडिया में जो है डिटेंशन और डिपोर्टेशन का रिस्क वो फेस कर रहे हैं, खासकर किस एक्ट के अंतर्गत, फॉरेनर्स एक्ट के अंतर्गत। बहुत सारे रिफ्यूजीज़ जो हैं वो उनको डिटेन कर दिया गया है, बच्चे जिसमें हैं जो कि बहुत समय से जेल में और डिटेंशन सेंटर्स में हैं। अब इन सब चीज़ों की वजह से चाइल्ड राइट की वॉल्यूशन भी हो रही है। अब चूँकि अगर आप रिफ्यूजी चिल्ड्रन को डिटेन करोगे तो इसकी वजह से आपका जो यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन है on the rights of child CRC का आर्टिकल सिक्स वो भी वायलेट होता है, जो कि article six of the United Nation convention on the right of child क्या कहता है, वो गारंटी देता है किसी भी बच्चे की लाइफ को सर्वाइव कर पाए और डेवलप कर पाए, ठीक है। और पहले पते की बात यह है कि इंडिया ने सीआरसी को रेटिफाई कर रखा है 1992 में, तो ऐस, इसकी वजह से ऐसी डिटेंशन जो है वो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस को भी ब्रीच करती है कि भाई आप कह दो कि नहीं चलो हम चलो ठीक है, एक तरफ हम मान लेते हैं कि भाई उन्नीस सौ इक्यावन रिफ्यूजी कन्वेंशन 1967 प्रोटोकॉल इंडिया ने नहीं कर रखे हैं, अरे लेकिन आपने 1992 का CRC United Nation convention on the right of child तो कर रखा है ना भाई, वो कर रखा है, तो आपको बच्चों को डिटेंशन आपको नहीं करनी चाहिए क्योंकि आप इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन से बाउंडेड हैं। तो ये, ये ऐसा ऑथर कह रहे हैं। फिर है कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की अगर बात करें, हमारा संविधान भी जो है वो हमारा राइट टू लाइफ और पर्सनल लिबर्टी आर्टिकल 21 है ना, वो देता है, है ना। आपका कैसे भी सिटीजनशिप स्टेटस हो, कोई भी सिटीजन के आप हो, किसी भी देश के सिटीजन हो, लेकिन फिर भी आपको ये प्रावधान मिलते हैं। फिर अगर आप बात करोगे रोहिंग्या डिटेंशन सिचुएशन की, तो रोहिंग्या डिटेंशन सिचुएशन की अगर आप बात करोगे तो अप्रॉक्सीमेटली 500 रोहिंग्या रिफ्यूजीज जो हैं इसमें बच्चे हैं वो डिटेन हो रखे हैं बहुत सारे सेंटर्स और जेल जो हैं भारत में। एग्जाम्पल के तौर पे नई दिल्ली में एक सराय रोहिला सेंटर है जो जहाँ पे रोहिंग्या बच्चे रह रहे हैं जिन्होंने ज़्यादातर अपनी ज़िंदगी जो है कन्फाइनमेंट में ही गुजारी है, सराय रोहिला सेंटर। फिर है उनकी डिनाइड बेसिक राइट्स की अगर हम बात करें तो ऐसे जो बच्चे हैं जिनको डिटेन कर रखा है उन वो जो है ना तो एजुकेशन ले पा रहे, ना वो खुल के खेल पा रहे, ना ही वो आउटडोर एक्टिविटीज़ कर पाते हैं। उनकी कन्फाइनमेंट की वजह से उनको जो राइट है एक नॉर्मल चाइल्डहुड का और डेवलपमेंट का, वो उनको डिनाई हो जा रहा है। तो ऐसी चीज़ों की वजह से उनका डेवलपमेंट पे बहुत असर पड़ता है और अपने वो नॉर्मल चाइल्डहुड को भी नहीं जी पा रहे हैं। फिर है मिसप्लेस डिटेंशन। कुछ रोहिंग्या के बच्चे जो हैं, देखो भाई मिसप्लेस डिटेंशन की अगर हम बात करें तो कुछ रोहिंग्या के जो बच्चे हैं उनको जुवेनाइल जस्टिस होम्स में भेज दिया गया है, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के अंतर्गत। भाई देखो आपको पता है जुवेनाइल जस्टिस होम तो वहाँ भेजे जाते हैं ना जो क्रिमिनल्स होते हैं या फिर जिन्होंने लॉ कानून तोड़ा है, है ना, उनको थोड़ा ना भेजा जाता है जो, जो अपनी सेफ्टी के लिए आए हैं, जो आपसे सेफ्टी मांग रहे हैं, है ना। तो ये थोड़ा सा क्वेश्चनेबल चीज़ है कि किस तरह से इनको जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के अंतर्गत जुवेनाइल जस्टिस होम में भेज दिया गया है। तो इस, इसकी वजह से हो क्या रहा है, देखो इनजस्टिस हो रही है रिफ्यूजी चिल्ड्रन में। अगर आप रोहिंग्या रिफ्यूजी चिल्ड्रन को हैं आप ऐसे ही मान के चलोगे कि भाई वो क्रिमिनल्स हैं, तो इसकी वजह से वो बहुत ही अनजस्ट और वो अनजस्ट बिहेवियर है और ये कॉन्ट्राडिक्ट करता है खासकर इंटरनेशनल कन्वेंशंस को। तो ये ह्यूमैनिटेरियन रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी हमें ध्यान दिलाता है। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट प्रिंसिपल्स जो हैं वो बार बार स्ट्रेस करते हैं इस चीज़ के ऊपर कि भाई हम जितने भी हमारे इंडिविजुअल हैं, खासकर वनरेबल पॉपुलेशन, रिफ्यूजीज़ और बच्चे, उनकी हम राइट्स को हम प्रोटेक्ट करें। ग्लोबल एथिकल कंसिडरेशन भी हमें रखनी पड़ेगी। अगर हम ऐसी सिचुएशन को हम समझ पाएंगे तभी हम इन चीज़ों को हम ध्यान दे पाएंगे और हम आसपास की रिस्पेक्ट, राइट्स और अवेयरनेस को, रिफ्यूजी इश्यूज़ को लेके अवेयरनेस को हम आगे बढ़ा पाएंगे। ठीक, अब हम करते हैं next article, talking about the talking, Modi and Xi need to have substantive conversation on ties. मतलब बेसिकली कह रहे हैं कि बहुत अच्छी वाली बातचीत होनी चाहिए मोदी और जी के बीच में, अगर आप इसके बारे में बात करें तो। ये कह क्या रहे हैं देखते हैं। सबसे पहला है differing views in India China talks. तो भी देखो रीसेंट टॉक जो हुई है, बात हुई है इंडिया और चाइना के बाद में, दोबारा से ये हाईलाइट करती है चीज़ कि किस तरह के दोनों के पर्सपेक्टिव्स जो हैं बहुत ही कॉन्ट्रास्टिंग है। इंडिया कुछ और कह रहा है, चाइना कुछ और कह रहा है, है ना। फिर से हमें यही चीज़ वापस से दिमाग में आ गई। अब जो बात हुई उसका कंटेंट क्या था, <coughs> तो भी देखो एक्चुअल कंटेंट जो था कन्वर्जेशन का जो हुई थी प्राइम मिनिस्टर मोदी के बीच में और चाइनीज़ प्रेसिडेंट जी जिनपिंग के बीच में, वो तो अनडिस्क्लोज्ड है क्योंकि वो एक इनफॉर्मल नेचर की बातचीत थी, फॉर्मल नेचर की बातचीत नहीं थी। लेकिन फिर भी focus on the manner of communication, हमें ध्यान देना होगा किस तरह से कम्युनिकेशन हुआ है। तो चलो मान लेते हैं भाई आप कम्युनिकेशन कन्वर्जेशन जो भी बातचीत हुई है उसकी डिटेल को आप रिवील मत करो, लेकिन हमें ये तो ध्यान देना पड़ेगा, अटेंशन तो हमें देना पड़ेगा कि ये जो लीडर्स हैं इन्होंने कैसी टोन में बातचीत करी है, अच्छी टोन में बातचीत करी है, गुस्से में बातचीत करी है, खुश खुश बातचीत करी है, ये भी चीज़ें मैटर करती हैं। फिर है M E A silence and Chinese statement. देखो इंडिया की जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है इन्होंने कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी तक रिलीज़ नहीं करी है, ये जो भी वार्तालाप हुई है। और चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्ट्री की जो स्टेटमेंट आई है उस ये ज़रूर हाईलाइट करती है कि दोनों साइड जो हैं आपस की इंटरेस्ट, दोनों के इंटरेस्ट को ध्यान में हमें रखना होगा और बॉर्डर इश्यूज़ को हमें प्रॉपरली रिजॉल्व करना होगा। फिर है stance on peace and tranquillity.
क्या हमारा स्टैंड क्या है पीस और ट्रांक्विलिटी को लेके? तो इंडिया फॉरेन सेक्रेटरी जिसका नाम है विनय क्वात्रा, वो दो ये कह रहे हैं कि भाई दोनों लीडर्स ने एम्फेसाइज़ किया कि भाई हमें शांति बहुत बनानी बहुत ज़रूरी है बॉर्डर्स में, और हमें L A C, line of actual control को हमें रिस्पेक्ट करना ही होगा ताकि हम आप, आपस के रिलेशनशिप जो है नॉर्मलाइज कर पाएँ। फिर है efforts for disengagement and de escalation. देखो इंडिया और चाइनीज़ ऑफिशियल्स जो हैं उनको बार बार डायरेक्ट किया जाता है कि भाई आप जो है और ज़्यादा कोशिशें करो ताकि आप बॉर्डर्स पे डिसएंगेज हो पाए। एंगेजमेंट मतलब दोनों आपस में आ गए, डिसएंगेजमेंट मतलब दोनों दूर दूर चले गए, और जो टेंशन हो रखी है बॉर्डर्स पे उनको आप बार बार दूर करो। फिर अगर हम देखें कि भाई डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स और मीटिंग रिक्वेस्ट, तो भाई चाइना का जो स्टेटमेंट है ये इंडिकेट करता है कि कन्वर्जेशन जो था इंडिया की रिक्वेस्ट पे हुआ था। इंडिया ने रिक्वेस्ट करी थी कि आओ आप बातें करो, लेकिन इंडिया के जो ऑफिशियल सोर्सेज हैं इन्होंने ये कहा कि चाइना ने रिक्वेस्ट किया था कि भाई आप बायलैटरल मीटिंग करो, जो कि इंडिया ने डिक्लाइन कर दिया था। तो देख रहे हो कितना अलग अलग पर्सपेक्टिव है कि मीटिंग ही किसने बुलाई, यही समझ नहीं आ पा रहा है कि चाइना ने बुलाई या इंडिया ने बुलाई। चाइना कह रहा है इंडिया ने बुलाई, इंडिया कह रहा है चाइना ने बुलाई। फिर है अंडरस्टैंडिंग मिक्स्ड मैसेजेस। अब ऐसी सिचुएशन जो है ये हाईलाइट कर रही है बहुत ही कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्सिटी को कि भाई किस तरह से डिप्लोमेटिक इंटरेक्शंस होते हैं जहाँ के छोटे छोटे डिफरेंसेस भी बहुत ही ज़्यादा इम्प्लीकेशन कर सकते हैं, ला सकते हैं। फिर है इंपॉर्टेंस ऑफ क्लियर कम्युनिकेशन। तो हमें ये ध्यान देना होगा कि भाई अगर बहुत ही इफेक्टिव और क्लियर कम्युनिकेशन बहुत ही ज़रूरी है किसी भी डिप्लोमेटिक रिलेशन को आगे बढ़ाने के लिए, और ताकि आगे चल के कोई मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो और प्रोडक्टिव डिस्कशन हम वापस ला पाएँ। फिर बायलैटरल रिलेशंस एट स्टेक, दोनों रिलेशन जो हैं बहुत ही स्टेक पे है क्योंकि दोनों की स्टेटमेंट अलग अलग आई है। अब चूँकि इंडिया और चाइना की दोनों की स्टेटमेंट अलग अलग आई है, इसकी वजह से हमें ये समझना और मैनेज करना बहुत ही मुश्किल हो चुका है कि इंडिया चाइना रिलेशंस को हम कैसे आगे बढ़ाएँ। तो इस चीज़ के लिए हमें डिप्लोमेटिक स्किल और नेगोशिएशन लानी बहुत ज़रूरी है। तो जो फ्यूचर लीडर जो आने वाले हैं इनको इस चीज़ पे पूरा ध्यान देना है कि हमारी डिप्लोमेटिक स्किल और नेगोशिएशन जो हो वो इंटरनेशनल रिलेशंस में बहुत ही इफेक्टिवली मैनेज हो पाए। मतलब हमें अपनी डिप्लोमेटिक स्किल्स को और बढ़ाने की ज़रूरत है, है ना। तो ये चीज़ हम बात करें। अब देखें, समझें और इसमें जैसे क्या कह रहे हैं कि भाई limited interaction between the leaders. अभी अगर, अगर आप बात करोगे तो अभी तक सिर्फ दो ही इंटरेक्शन हुए हैं Indian prime minister Narendra Modi और चाइनीज़ प्रेसिडेंट जी जिनपिंग के बीच में, जब से L I L A C crisis हुई थी 2020 में, तो अभी तक सिर्फ दो बार ही बातचीत हुई है, है ना। तो लिमिटेशंस क्या हैं, जैसे अगर हम देखें लिमिटेशंस क्या हैं, तो पहला तो है कि भाई इन दोनों लीडर्स के बीच में बातचीत ही बहुत कम हुई है, 2020 से बाद अभी सिर्फ दो बार ही मिले। फिर है एम ई ए जो है बहुत ही डिलेड एक्नॉलेजमेंट करती है, है ना। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स को आठ महीने लग गए कि वो कंफर्म करे कि लीडर्स के पास की जो है लीडर्स ने डिस्कशन किया है बॉर्डर इश्यूज़ में, बॉर्डर इश्यूज़ को लेके।
है ना। और इन्होंने डिस्क्राइब किया as pleasantries at G twenty in Bali in November 2022। इसमें भी इन्होंने कह दिया कि बस ये ऐसी मीटिंग थी, प्लेजेंट्रीज मतलब बस नॉर्मली आए थे, मिले थे, यहाँ चल चले गए थे। तो एम ई ए की तरफ से भी डिले रहता है, लगभग 8 महीने का रहा था कि वो जल्दी जल्दी एक्सेप्ट भी नहीं करती हैं। और इंडिया की अप्रोच क्या है जी ट्वेंटी को लेके, तो जी ट्वेंटी में इंडिया ने अवॉइड किया कोई भी तरह का फॉर्मल और स्ट्रक्चर्ड एक्सचेंज डायलॉग हो पाए चाइना के साथ, है ना। लेकिन कन्वर्जेशन जरूर इनिशिएट करने की कोशिश करी और विलिंगनेस भी दिखाई कि वो इनफॉर्मली लेवल पे वो जो है बातचीत हो, फॉर्मल लेवल पे नहीं, इनफॉर्मल लेवल पे। तो डायलॉग not a concession. अगर भाई मोदी गवर्नमेंट जो है अगर हेजिटेंट है कि भाई आप जो है क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहे हो या फिर ऐसी अपनी स्टैंड को डाइल्यूट नहीं कर रहे हो, तो ऐसे डायलॉग से ये चीज़ें जो होती हैं बीजिंग को एक विक्ट्री के तौर पे भी ला सकती हैं। So basically, if the Modi government is hesitant due to potential criticism or concerns of diluting its stance, arguing that dialogue is a concession or victory for Beijing is not a substantial point. So फिर हम फोकस हमें करना होगा डायलॉग के कंटेंट के ऊपर कि भाई डायलॉग सब्सटेंस जो है डायलॉग का वो मैटर करता है मोर देन इट्स फॉर्मेट। भाई फॉर्मेट किस फॉर्मेट में डायलॉग आपने बातचीत करी वो मैटर नहीं करता, उसके अंदर था क्या, सब्सटेंस क्या था वो ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि इसकी वजह से ये वापस से अपॉर्चुनिटी हमें मिल रही है इंडिया को कि हम वहाँ का पीस और शांति को वापस से ला पाएँ, है ना। और अपॉर्चुनिटी, ये एक अपॉर्चुनिटी है क्लियर मैसेजिंग की, है ना। एक स्ट्रक्चर्ड डायलॉग अगर हम ला पाते हैं जी ट्वेंटी में दिल्ली में, जहाँ पे जी जिनपिंग भी आएगा, इसकी वजह से प्राइम मिनिस्टर को मौका मिलेगा कि वो इंडिया की पोजीशन को वो समझा पाए और चाइना के एक्शन को भी इम्पोर्टेंस को वो ला पाए। फिर की पॉइंट्स टू एड्रेस इंडिया को क्या करने पड़ेंगे, इंडिया आप क्या करे, इंडिया भाई क्या कर सकता है, इंडिया ला सकता है कि भाई किस तरह से शांति, शांति की इंपॉर्टेंस को वापस ला सकता है, दिखा सकता है कि भाई शांति बहुत ज़रूरी है, हम अपने स्टेटस को चाइना के साथ स्टेटस को हम वापस ले आएँ और चाइना ये मान ले कि भाई इंडिया की जो पेट्रोलिंग राइट्स हैं, पेट्रोलिंग राइट्स मतलब बॉर्डर के ऊपर जो आर्मी घूर रही है उसको वो एक्सेप्ट कर ले। ट्रांसपेरेंसी और पब्लिक अवेयरनेस की भी बात हमें करने होगा कि भाई एक ओपन ट्रांसपेरेंट अप्रोच बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप जित जो भी अभी ऑन गोइंग बॉर्डर डेवलपमेंट के इश्यूज जो चल रहे हैं वो उसके लिए आपको ट्रांसपेरेंसी और पब्लिक अवेयरनेस रखनी होगी, लोगों को आपको जागरूकता रखनी होगी और भरोसा बनाए रखना होगा। तो ऐसी चीज़ों में लीडरशिप रोल आ जाता है इंटरनेशनल रिलेशंस में। आपको कॉम्प्लेक्सिटीज़ बहुत ही समझने की ज़रूरत है, खासकर डिप्लोमेटिक इंटरेक्शंस की अगर आप बात करोगे और नेशनल इंटरेस्ट को लेके बात करोगे फ्यूचर लीडर्स के लिए। डिप्लोमेटिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, लीडर्स को जो होगा बहुत ही अच्छी प्रायोरिटाइज आपको रखना होगा कि आपका कम्युनिकेशन बहुत ही क्लियर हो और ओपन डिस्कशन हो पाए। खासकर आप अपने, अगर आप नेशनल इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हो इंटरनेशनल रिलेशंस के में।
फिर नेक्स्ट आर्टिकल है the importance of states in the space missions. तो देखो भाई, सबसे पहली बात ये आर्टिकल में करते हैं चंद्रयान तीन की लूनर लैंडिंग के बारे में, है ना। तेईस अगस्त में इंडिया ने बहुत ही अच्छा माइलस्टोन अचीव किया है, है ना। इन्होंने सॉफ्ट लैंडिंग अचीव कर ली है भारत ने, हम सबको पता है और हम सबको बहुत ही गर्व भी है कि चंद्रयान तीन जो है लैंडर मॉड्यूल जो है चाँद के ऊपर पहुँच चुका है। इंडिया जो है सोवियत यूनियन, यूएस, चाइना के बाद चौथा ऐसा देश है जो कि ऐसा कर पाया, है ना। फिर है टेस्टामेंट टू इंजेन्युइटी। तो इंडिया की जो अचीवमेंट है ये दिखाती है कि हमारे साइंटिस्ट जो हैं जीनियस हैं, है ना। किस किस तरह से जीनियस हैं, किस तरह से उन्होंने बहुत ही कम कॉस्ट पे वो ये अचीव वो कर पाए। मतलब आप सोचो कि इंटरस्टेलर के आधे, जो इंटरस्टेलर मूवी है उसके आधे कॉस्ट पे जो है हम ये, ये हम लूनर लैंडिंग अचीव कर पाए हैं। फिर है लेट इंडस्ट्रियलाइजर सक्सेस। देखो अमंग द फोर कंट्रीज अगर आप बात करोगे, इंडिया है, सोवियत यूनियन है, चाइना है, ये सब लेट इंडस्ट्रियलाइजर्स हैं। और यूएस जो है एक डेवलप्ड नेशन है, तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। तो इसके लिए हमने टर्म दी है लेट इंडस्ट्रियलाइजर सक्सेस की, मतलब जिनकी इंडस्ट्रियलाइजेशन बाद में हुई। देखो अभी सबसे पहले यूएस में सबसे पहले हुई थी ना, और बाकी जो तीन हैं इनमें सबसे बाद में हुई थी, इंडिया हो, सोवियत यूनियन, चाइना हो, लेकिन यही सबसे ज़्यादा आगे आगे, है ना। फिर है फैक्टर्स एनेबलिंग सक्सेस। कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि उन्होंने सक्सेस को अनेबल किया। भाई देखो आपकी इकोनॉमीज़ जो हैं उनके अंदर रिसोर्सेज तो बहुत कम होते हैं, है ना, तो रिसोर्स कॉन्स्ट्रेंट इकोनॉमीज़ होती हैं और ऐसी इकोनॉमीज़ जो हैं ये सक्सेस पा रही हैं, है ना। तो ये क्या दिखलाता है, ये दिखलाता है वहाँ की इकोनॉमी का इनोवेशन कि हम बहुत ही इनोवेटिव हैं, डिटर्मिनेशन कि हम बहुत ही डिटरमाइंड हैं कि हम वो पाके रहेंगे, है ना। और दूसरा है strategic allocation of available resources. देखो आपके पास रिसोर्सेज हैं, कम है मान लेते हैं, लेकिन आप उसको किस हिसाब से आप एलोकेट कर रहे हो और उससे आप कितने डिटरमाइंड होके इनोवेटिवली आप उसको इस्तेमाल करके आप आगे बढ़ पा रहे हो, वही है चैलेंज। और उस चैलेंज में मेरे ख्याल से इंडिया जो है बहुत ही अच्छे से उभर के आया है, खासकर चंद्रयान तीन की लैंडिंग में। अब लेसन्स क्या है ऐसे चैलेंजेस, इस, इस, इस चीज़ उपलब्धि में हमें एक और चीज़ देखने को मिलती है, लेसन्स फॉर ओवरकमिंग चैलेंजेस। तो ये जो अचीवमेंट है ये भी दिखाता है कि किस तरह से नेशन जो है अपनी लिमिटेशंस को ओवरकम कर सकती हैं अगर आप इनोवेटिव हो जाओ और अपनी प्लानिंग जो हो बहुत ही केयरफुल ढंग से करो, है ना। जो ऐसे बड़े-बड़े जो एम्बिशियस प्रोग्राम होते हैं इसमें बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, उस चीज़ के लिए आपको क्रिएटिविटी लानी ही होती है और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स भी आपको लानी ही होती हैं। और ये भी इससे दिखता है कि किस तरह से आपने डेवलपमेंट और एम्बिशन को आपने बैलेंस बनाया। तो ये क्वेश्चन बार बार अराइज होता है कि भाई ऐसे प्रोग्राम जो हैं, देखो ऐसे बड़े-बड़े प्रोग्राम में आपके इंडिया के या फिर हमारे देश के रिसोर्सेज जो हैं बहुत सारे लग जाते हैं, है ना। तो ये एक डिबेट बार बार आएगा, ये आपके ऐसे में भी आ सकता है कि एक तरफ हमारे देश में बहुत ही डेवलपमेंटल नीड्स हैं जिसके लिए पैसा बहुत चाहिए, आप, आप गरीबी हटा रहे हो, हेल्थ को आपको बढ़ाना है, एजुकेशन को बढ़ाना है ना, और दूसरी तरफ आप अपने रिसोर्सेज जो हैं चाँद पे भेजने के लिए लगा रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़ हमें समझने की ज़रूरत है।
ठीक है, फिर रिसोर्स एलोकेशन एंड प्रायोरिटीज़, तो ऐसे जो सक्सेसफुल प्रोग्राम्स हैं ये खासकर ये तभी उपलब्ध हो पाते हैं जब आपने अच्छे से रिसोर्स एलोकेट करे हों और उसी के ऊपर ध्यान दिया हो। तो मैंने बताया ना डेवलपमेंट वर्सेस एक्सप्लोरेशन, आपको ये बैलेंस, ये, ये ऐसे की लाइन बड़ी अच्छी आप यूज़ कर सकते हो कि बहुत ही क्रूशल है कि आप एक ऐसा बैलेंस बना के रखो कि आप अपनी डेवलपमेंटल नीड्स और जो आप एक्सप्लोरेटरी वेंचर्स करना चाह रहे हो, है ना, उनके बीच में बैलेंस हो, ताकि आप शॉर्ट टर्म प्रोग्रेस और लॉन्ग टर्म इनोवेशन को आप बैलेंस कर पाओ। देखो अगर आप अभी आपने कहीं खर्चा कर दिया, किसी स्टेट में चुनाव थे, आपने वहाँ किसी की लोन माफ़ कर दिया, ऐसा कर दिया, आपने वो पैसे जो थे आपने स्पे इसरो से लेके वहाँ दे दिए, है ना, तो वहाँ पे शॉर्ट टर्म प्रोग्रेस तो हो जाएगी, लेकिन जो लॉन्ग टर्म इनोवेशन जो होनी चाहिए थी देश को आगे बढ़ाने के लिए वो नहीं हो पाएगी। तो आपको इन चीज़ों को आपको ध्यान देना पड़ेगा ताकि आप एक्सप्लोरेटरी वेंचर्स को आप बढ़ावा दे सको। देखो आप खुद सोच के देखो, जब सी सी वॉयजेस हुए थे, है ना, जब आपके मिडिल एजेस में आपके पोर्चुगीज सब जब निकले थे समुद्र में ढूंढ रहे थे वास्को डी गामा कोलंबस, है ना, तो उन्होंने भी ऐसे ही वेंचर्स किए थे, उन्होंने पैसे लगाए थे और उनका उनको रिजल्ट भी मिला था। तो अब अभी तो स्पेस रेस चल रही है, अब स्पेस रेस में हमें ध्यान देना ही होगा कि हम अपने रिसोर्सेज को अब वहाँ लगा रहे हैं वो भी हमारी यहीं की भलाई के लिए है, जो कि आगे चल के बहुत ही ज़्यादा हमें फ़ायदा देने वाली है। फिर है बेनिफिट्स ऑफ इनोवेशन का भी हमें दिखलाता है। ऐसे प्रोग्राम जो होते हैं, ऐसे एम्बिशियस प्रोग्राम जो होते हैं जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट को दिखाते हैं, है ना, और किस तरह से हमारे डाइवर्स सेक्टर के पोटेंशियल बेनिफिट को दिखाते हैं वो। फिर है ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस। ऐसे प्रोग्राम से हमें ये भी देखने को मिलता है कि भाई किस तरह से हमारा देश जो है ग्लोबली कॉम्पिटिटिव हो चुका है और इससे हमारे देश की बहुत ही अच्छी छवि पूरी दुनिया में जाती है। और ऐसे प्रोग्राम के एक और फ़ायदे हैं, देखो ये सब फ़ायदे बतला रहे हैं, है ना, कि चंद्रयान तीन के फ़ायदे क्या हुए। ऐसे प्रोग्राम से हमें हमारे यूथ और रिसर्च को भी फ़ायदा मिल रहा है कि हमारे यंग माइंड्स को इंस्पिरेशन मिल रही है कि वो अपने साइंटिफिक कैरियर्स जो हैं आगे जाके परस्यू कर पाएँ और रिसर्च और डेवलपमेंटल एफर्ट्स में अपने हाथ ला पाएँ। फिर है होलिस्टिक अप्रोच टू प्रोग्रेस। तो ये चीज़ हमें ध्यान देनी होगी। अगर हम प्रोग्रेस की बात करते हैं तो हमें बहुत ही होलिस्टिक वे में हमें बात करनी होगी, ना कि सिर्फ पुराने तौर तरीके पे। हमें अपने रिसोर्सेज को बहुत ही स्ट्रेटेजिकली हमें एलोकेट करने होंगे। फिर इम्पोर्टेंट फैक्टर्स की जैसे बात करते हैं कि ये क्या कह रहे हैं, तो ये कह रहे हैं कि भाई resource shortfall not a constant. तो पहली चीज़ तो ये बोलते हैं कि भाई अगर आप कह रहे हो कि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है तो ये कोई कांस्टेंट नहीं है, रिसोर्सेज तो हमेशा कमी रहने वाले हैं भाई। अगर आप बात करोगे यूएसएसआर, चाइना, इंडिया की, इन्होंने ऐसे बड़े बड़े माइलस्टोन जो हैं अचीव कर लिए हैं, भले ही उनके पास रिसोर्स की बहुत ही तगड़ी लिमिटेशन है। अगर आप डेवलप्ड नेशन से कंपेयर करो, जैसे कि यूएसएसआर का ल्यूना नाइन मून लैंडिंग जो थी नाइनटीन सिक्सटीज़ में, वो बहुत ही रिसोर्स कॉन्स्टेंट उसमें यूएसएसआर ने वो अचीव किया था। फिर है human resources as key factor. तो चाइना, इंडिया, यूएस जो है बहुत ही पॉपुलस नेशन है, है ना। ये एम्फसाइज करते हैं साइंस और टेक्नोलॉजी को अपनी डेवलपमेंटल पाथ के लिए है। अगर आप इन एरिया में अगर आप इन्वेस्ट करोगे खासकर ह्यूमन रिसोर्सेज को बढ़ाने के लिए, तो उसका फ़ायदा बहुत ही ज़्यादा फ्यूचर में होता है। तो ऐसे ही इन्होंने कह रखे हैं वही अगर आप इन एरियाज़ में खासकर आप पोस्ट वॉर और पोस्ट कॉलोनी फेजेस में जिन्होंने भी इन्वेस्ट किया है ना, उन्होंने एक फाउंडेशन प्रेजेंट कर दी अभी जो प्रेजेंट अचीवमेंट्स हो रही हैं। तो बेसिकली जिन्होंने पहले काम किया था उसका फ़ायदा अब हमें मिल रहा है, क्योंकि पहले जो था इसका नींव बड़ी अच्छी रखी गई थी, है ना। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर जो बड़े बड़े सेंटर्स हैं पहले की नींव है जिसका अब हमें अचीवमेंट मिल रही है। तो अगर आप देखोगे initial investment of the yielding result, जो आउटकम हुए हैं चाइना के, रशिया के, इंडिया के, है ना, करंट जो स्पेस एंडेवर्स में हम जो आगे बढ़ पा रहे हैं, ये दिखलाता है हमारी हिस्ट्री को, किस तरह से हमने अपने पास्ट में साइंस और टेक के ऊपर हमने जोर दिया, उसका रिजल्ट हमें अब मिल पा रहा है। फिर है चाइना's पेटेंट डोमिनेंस, है ना। चाइना का इनोवेशन जो है <clears throat> ये बार बार हमें दिखता है कि किस तरह से उन्होंने सबसे दुनिया में सबसे ज़्यादा पेटेंट करा रखे हैं 2019 में, है ना। तो चाइना का पेटेंट डोमिनेंस बहुत ज़्यादा है, ये भी हमें एक पॉइंट पता होना चाहिए। फिर अगर हम बात करें एबंडेंट साइंटिस्ट एंड इंजीनियर्स, तो भाई जितने ज़्यादा हमारे पास पॉपुलर पोटेंशियल, अच्छे वाले पोटेंशियल के साइंटिस्ट इंजीनियर होंगे, उतने ही ज़्यादा हमारे स्पेस एक्सप्लोरेशन में हम सक्सेस पाएंगे। फिर एक यूएई की यूनिक सक्सेस को अगर हम देखें तो यूएई का जो स्पेस प्रोग्राम है, है ना, इन्होंने इसने इसी नोशन को चैलेंज किया। भले ही इनकी पॉपुलेशन जो है बहुत ही कम है, है ना, population size the only determining factor, लेकिन यूएई की जो पर कैपिटा वेल्थ है वो यूएस से भी ज़्यादा है, लेकिन उसकी पॉपुलेशन बहुत कम है। तो हुआ क्या, यूएई ने बहुत ही अच्छा माइलस्टोन अचीव किया था, उनके होप प्रोब जो था मार्स में लॉन्च किया था जापान के साथ मिलके। तो यूएई की स्पेस एजेंसी जो हुई थी 2014 में लगी थी, और अब जो है वो बहुत ही तेज़ रफ्तार से जो है मार्स पे उसका होप प्रोजेक्ट जो प्रोब जो है वो पहुंच चुका है, जा रहा है, ठीक। तो यूएई से भी इन्होंने बोला है कि यूएई की भी एक यूनिक सक्सेस रही है कि उनके पॉपुलेशन कम है लेकिन उनके पास पैसा ज़्यादा है। तो बहुत सारे फैक्टर्स जो होते हैं इंटरप्ले करते हैं, जिसमें आपका ह्यूमन रिसोर्स आ जाता है, आपका इनोवेशन आ जाता है, इन्वेस्टमेंट आता है और स्ट्रेटेजिक कोलैबोरेशन आता है, जो कि मिलके किसी भी एक सक्सेस को लेकर आता है, है ना। आपको सिर्फ इकोनॉमिक रिसोर्सेज के तौर पे नहीं देखना है, इसमें जब भी आप किसी साइंटिफिक एंडेवर्स की आप बात करते हो तो बहुत ही होलिस्टिक अप्रोच से ही आप इसको देखोगे, जिसमें मैंने आपको बता दिया ह्यूमन रिसोर्स, इनोवेशन, इन्वेस्टमेंट और स्ट्रेटेजिक कोलैबोरेशन। इसमें आप एस्पायरिंग लीडर्स को भी इंस्पायर करोगे और ग्लोबली भी आप लीड करोगे। फिर है ट्रिपल हेलिक्स मॉडल की ये बात कर रहे हैं, तो स्टेट का बहुत ही मुख्य रोल रहता है <clears throat> ऐसे एम्बिशियस ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने में। तो ट्रिपल हेलिक्स मॉडल भी जो है वो एम्फोसाइज करता है कि आप जितनी भी सरकारें हैं, प्राइवेट सेक्टर है और एकेडमिक्स हैं, वो तीनों जो हो, गवर्नमेंट हो, प्राइवेट सेक्टर हो और एकेडमिक्स हो, वो तीनों मिलके आपस में कोलैबोरेट करें ऐसे गोल्स को अचीव करने के लिए, है ना। तो एक्टिव एंड कैपेबल स्टेट इसके लिए होनी बहुत ज़रूरी है कि ऐसी स्टेट जो कि एक्टिव हो, बहुत ही कैपेबल हो, जिस जो कि अपनी रिसोर्सेज को बहुत ही एफिशिएंटली यूज़ करना जानती हो और स्किल्ड वर्कर्स भी वो वहाँ पे ले पाए, बना पाए, है ना। तो गवर्नमेंट लेड स्पेसक्राफ्ट लैंडिंग्स, भाई देखो प्राइवेट सेक्टर स्पेस इंडस्ट्री तो बढ़ रही है, हम सबको पता है, लेकिन गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स भी बहुत ही ज़रूरी हैं अगर आप ऐसे कॉम्प्लेक्स मिशन को, खासकर ल्यूनर लैंडिंग्स को आप पूरी कर पाओगे तो। तो resource allocation in developing economies की, लेकिन कंसर्न ये है भाई, अराइज ये होते हैं डेवलपिंग इकोनॉमीज में ना, ये कंसर्न ज़रूर अराइज होता है कि भाई आप अपने रिसोर्सेज जो हैं वहाँ पे डाइवर्ट क्यों कर रहे हो, है ना। तो मतलब बेसिकली आप इंडिया ने वहाँ ल्यूनर वहाँ भेज दिया तो इंडिया के ऊपर वो क्वेश्चन रेस करने लग गए हैं लोग कि भाई आप जो है अपने पैसे जो है अपने वहाँ क्यों करें, आपने जब अमेरिका जब भेज रहा है तब आप क्वेश्चन वो रेस नहीं कर रहे हो, है ना। ये चीज़ थोड़ी सी हमें देखने वाली होगी। डेवलप्ड नेशन कर दिया ठीक है, डेवलपिंग कर रहा है तो दिक्कत है। तो बैलेंसिंग प्रायोरिटीज़ इन द, तो डेवलप्ड नेशन में भी हमें बैलेंस प्रायोरिटीज़ को बैलेंस करना पड़ेगा, है ना, कि भाई जैसे डेवलप्ड नेशंस हैं उन्होंने भी ऐसे इंटरनल इशूज़ फेस करे थे, लेकिन जो उनकी स्पेस मिशन हुए जैसे अपोलो, है ना, आज भी ह्यूमन ट्रम्प के तौर पे याद करे जाते हैं। तो ऐसा नहीं है उन्होंने कंसर्न रेज नहीं, उन, उनको दिक्कत फेस नहीं हुई थी, उन्होंने भी सेम इश्यूज़ जो थे वो इंटरनल इश्यूज़ जो थे ऐसे फेस करे थे अपोलो मिशन के दौरान, है ना। तो ये कि वैलिड कंसर्न तो है कि रिसोर्सेज को आप डाइवर्ट तो कर रहे हो, है ना। तो मटेरियल एंड साइंटिफिक वैल्यू की अगर आप बात करोगे, ऐसे एम्बिशियस स्पेस प्रोग्राम्स जो होते हैं इससे हमें बहुत ही वैल्यूएबल नॉलेज हमें मिलती है जिसकी वजह से ह्यूमन प्रोग्रेस हो पाती है, है ना। तो नॉलेज होगी तो ह्यूमन प्रोग्रेस होगी। इसरो का बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव मॉडल का भी हमें पता चलता है कि किस तरह से इसरो की बहुत ही एफिशिएंट सैटेलाइट लॉन्च अप्रोच है, हमारे ये दिखलाता है कि उसकी कैपेबिलिटी को और वहाँ की प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को भी ये चीज़ें अब अट्रैक्ट करनी शुरू कर दी है। तो बेसिकली ऐसे जो चीज़ें होती है वो इंस्पायर करती हैं हमारे फ्यूचर लीडर्स को। और ग्लोबल पर्सपेक्टिव से देखें तो भाई हमें एक ग्लोबल स्केल स्केल पे बहुत ही वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग के तौर पे हमें देखा जाता है। फिर ट्रू पार्टनरशिप की अगर हम बात करें तो ट्रू पार्टनरशिप में इसमें बोल रखा है कि ये कह रहे हैं कि रीडिफाइनिंग स्टेट रोल, तो जो करंट ग्लोबल क्राइसिस है ये हाईलाइट कर रहा है कि भाई किस तरह से प्राइवेट सेक्टर बहुत ही लिमिटेड है ऐसे कॉम्प्लेक्स चैलेंजेस को फेस रिजॉल्व करने में, है ना। ट्रेडिशनल व्यू जो था स्टेट का कि वो एक रेफरी की तरह काम करेगी मार्केट के बीच में, अब ये वैलिड नहीं है। अब जो है स्टेट मार्केट पार्टनरशिप आ चुकी है जिसमें स्टेट और मार्केट के बीच में पार्टनरशिप होगी और एक्टिव स्टेट इंटरवेंशन बहुत ही ज़रूरी है अगर आप ऐसा एनवायरनमेंट बनाना चाह रहे हो इनोवेशन के लिए। ठीक, पहली पहले रोल ये है कि भाई प्राइवेट जो अगर आप प्राइवेट सेक्टर की बात करोगे उनकी खुद की लिमिटेशन होती है। पहले ये माना जाता था कि भाई मार्केट और अलग अलग मार्केट्स के बीच में स्टेट जो है रेफरी की तरह काम करेगी और कुछ भी होगा तो वो संभाल लेगी। अब जो है बदल चुका है। अब स्टेट की जिम्मेदारी है कि वो एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रदान करे ताकि एक इनोवेटिव एनवायरनमेंट को हम आगे बढ़ा पाएँ, है ना। तो स्टेट कॉम्पिटेंस एंड पावर, जो सरकार की सक्सेस होती है ल्यूनर लैंडिंग्स में, तो ये दिखलाता है कि हमारी स्टेट का कितना तगड़ा पोटेंशियल है और वो कितनी पावरफुल है और कॉम्पिटेंट एक्टर्स है ऐसी बड़ी बड़ी इनोवेटिव टेक ड्रिवन एक्टिविटीज़ को बढ़ावा देने के लिए। फिर मैरियाना मज़ुकैटो पर्सपेक्टिव इन्होंने दे रखा है। तो इकोनॉमिस्ट जो है मैरियाना मज़ुकैटो एक्सप्लोर करते हैं किस तरह से स्टेट जो है कोऑर्डिनेट कर सकते हैं अलग अलग एक्टर्स को ऐसे कॉम्प्लेक्स गोल को अचीव करने के लिए। अपोलो लैंड जैसे कि देखा गया था अपोलो लूनर लैंडिंग्स लैंडिंग्स में। वही देखो, इतने बड़े प्रोजेक्ट्स में ना आपको प्राइवेट सेक्टर की मदद लेनी होगी, गवर्नमेंट की भी मदद लेनी होगी, बाहर के देशों की मदद लेनी पड़ती है। तो यही इकोनॉमिस्ट जो है मैरियाना मैजुकेटो एक्सप्लोर करता है कि किस तरह से आपको डाइवर्स एक्टर्स को आपको एक साथ लेके चलना पड़ेगा, तभी जाके आप ऐसे कॉम्प्लेक्स गोल को आप अचीव कर पाते हो। तो स्टेट रोल जो है मॉडर्न इकोनॉमीज़ में, ये मैजुकेटो जो है हाईलाइट करता है कि स्टेट की कैपेसिटी जो होती है किस तरह से आप होनी चाहिए कि वो इनोवेशन और सक्सेस ला पाए आज की इकोनॉमीज़ में, है ना। और यही जो है applying space success to earthly concerns, भले ही स्पेस ऑब्जेक्टिव्स और अर्थली चैलेंजेस जो हैं अलग अलग हैं। भाई देखो, पृथ्वी के चैलेंजेस अलग हैं, स्पेस के चैलेंजेस अलग अलग हैं, लेकिन हम स्पेस मिशन से हम सीख तो ले सकते हैं ना, हम स्पेस मिशन से सीख ले सकते हैं ताकि उनसे हम अर्थ के जो चैलेंजेस हैं हम उनको एड्रेस कर पाएँ। बहुत ही अच्छी लाइन है, बहुत ही अच्छी। भाई हमारे, हम मानते हैं कि अर्थ के चैलेंजेस हमारे अलग हैं, हम मानते हैं स्पेस के चैलेंजेस अलग हैं, लेकिन जो स्पेस में हम मिशन भेज रहे हैं उनकी जो सक्सेस हम पा रहे हैं उन चीज़ों से हम सीख के जो पृथ्वी पे जो कंसर्न है उनको हम एड्रेस ज़रूर कर सकते हैं। फिर अगर हम बात करें इंक्लूसिव और सेकुलर स्टेट की, तो अभी बहुत ही ज़रूरत है एक ऐसी स्टेट जो कि बहुत ही इंक्लूसिव हो और बहुत ही सेकुलर हो, और ऐसी स्टेट जो कि एक जनरल ह्यूमन डेवलपमेंट को प्रमोट करे और इसकी वजह से हम कॉम्प्लेक्स सोशल इश्यूज़ को भी हम रिजॉल्व कर पाएँ और कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स भी जैसे क्लाइमेट चेंज हो गया, हंगर हो गया, हम उनको हम रिजॉल्व कर पाएँ। और मॉडर्न स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है? मॉडर्न स्टेट ऐसी स्टेट होती है जो कि ध्यान दे इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर भी और सोशल वेलबींग के ऊपर भी, ठीक है। और वो कोलैबोरेटिव अप्रोचेस लेकर आए इनोवेशन के लिए, प्रोग्रेस के लिए और प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए कि भाई हम इनोवेट भी करें, हम तरक्की भी करें और जितनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं बीच रास्ते में हम उनको सॉल्व भी करते रहें, ठीक है। अब ऐसी चीज़ों के लिए जब आप पार्टनरशिप की बात करते हैं, स्टेट और मार्केट की पार्टनरशिप की बात करते हैं, उस वो फेस कर रहे हैं ग्लोबल चैलेंजेस एक साथ। इस चीज़ के लिए जो है स्टेट का एक्टिव रोल आना बहुत ही ज़रूरी है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, अगर आप डाइवर्स सोसाइटल कंसर्न को आप रिजॉल्व करना चाह रहे हो।
फिर आर्टिकल है the state of the scholarship for the minorities, what is the status of the various educational empowerment scheme for the religious minorities, क्या है भाई, और गवर्नमेंट ने ऐसे प्रोग्राम्स को क्या क्यों हटा दिया है, और माइनॉरिटीज़ का और पॉपुलेशन का गैप क्या है, है ना। तो मतलब बेसिकली माइनॉरिटी से रिलेटेड है। तो अभी बैकग्राउंड के अगर हम देखें तो भाई हाल फिलहाल में इंडियन गवर्नमेंट ने बहुत सारे चेंजेस करे हैं एजुकेशनल स्कीम्स में है, और जो ministry of minority of programmes है उनकी फंडिंग को उन्होंने थोड़ा सा कम कर दिया है। स्कॉलरशिप्स की अगर आप बात करो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की, तो इंडिया के पास 30 करोड़ जो जनसंख्या है वो रिलीजियस माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं जो कि 20% हिस्सा बनाती हैं, और लगभग 6 नोटिफाइड रिलीजियस माइनॉरिटीज़ हैं under national commission for minorities act 1992 में, और वो बहुत सारे चैलेंजेस फेस भी कर रहे हैं। तो मुस्लिम माइनॉरिटी चैलेंजेस, मुस्लिम जो है सबसे बड़ी रिलीजियस माइनॉरिटी हैं जो कि बहुत ही डिफ़िकल्टीज फेस करती हैं, खासकर एम्प्लॉयमेंट की बात करोगे या फिर इनफॉर्मल वर्क की बात करोगे, और उनका पार्टिसिपेशन बहुत ही कम है अगर आप सैलरी जॉब्स की बात करो, और वो बहुत ही स्ट्रगल कर रहे हैं पुअर वर्किंग कंडीशन में। फिर कमेटी की बात करें, अगर हम सच्चर कमेटी रिपोर्ट आई, जस्टिस राजेंद्र सच्चर कमेटी रिपोर्ट जो थी यूपीए गवर्नमेंट ने बनाई थी, इसका एम था कि भाई सोशल इकोनॉमिक एजुकेशन स्टेटस का मुस्लिम का भारत में वो एसेस कर पाए। तो सच्चर कमेटी की रिपोर्ट 2006 में जब आई तो उन्होंने भाई देखो हाईलाइट किया किस तरह से मुस्लिम माइनॉरिटी की डेवलपमेंट को निगलेक्ट किया जा रहा है भारत में, है ना। मुस्लिम जो है एस सी एस टी से भी नीचे आ रहे हैं, और नीचे नहीं आ रहे, sorry S C S T के ऊपर है, और हिंदू ओ बी सीज़ के नीचे हैं, और बाकी माइनॉरिटी से नीचे हैं, और हिंदू जनरल बहुत सारे कंडीशन इंडिकेटर्स में नीचे हैं। तो एस सी एस टी से ऊपर है, बाकी सबसे नीचे हैं। तो फिर क्या हुआ, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स बनी 2006 में। Manmohan Singh led UPA government ने अलग से एक मिनिस्ट्री बनाई माइनॉरिटी अफेयर्स को लेके। इस मिनिस्ट्री का काम था कि किस तरह से जो नोटिफाइड माइनॉरिटीज़ हैं उनके इश्यूज़ को वो रिजॉल्व करें, खासकर वो एजुकेशनल एम्पावरमेंट की बात करें, इकोनॉमिक एजुकेशन को बनाएं, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट की बात करें, इंफ्रास्ट्रक्चर उनके लिए बनाएं, और उनकी जो स्पेशल नीड है, ज़रूरतें हैं, उनको भी वो रिजॉल्व करें। फिर कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच की अगर आप बात करो तो मिनिस्ट्री ने एक बहुत ही टारगेटेड अप्रोच बनाई माइनॉरिटीज़ के लिए, है ना। तभी तो स्पेशली मिनिस्ट्री बनाई कि आप सारा ध्यान जो है उसी के ऊपर दो, है ना। और उन्होंने प्रायोरिटाइज करना शुरू किया ऐसी नेग्लेक्टेड कम्युनिटीज़ को। फिर इंपॉर्टेंस ऑफ एम्पावरमेंट आप देखो तो मिनिस्ट्री का मेन एम यही है कि आप माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ को आप एम्पावर करो। कैसे एम्पावर करोगे आप? उनको एजुकेशन दो और इकोनॉमिक डेवलपमेंट कराओ, ठीक है, तभी आप एम्पावरमेंट की हम बात करोगे। और हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट भी आपको समझने की ज़रूरत है कि ऐसे इनिशिएटिव्स जो होते हैं किससे आते हैं, जब आप माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ की कॉम्प्रिहेंसिव असेसमेंट करते हो उनकी स्पेशल नीड्स के बारे में, तभी आप जाके ऐसी इनिशिएटिव्स आप ला पाते हो। तो पॉलिसी रिस्पॉन्स क्या है इनइक्वालिटी को लेके?
तो जब मिनिस्ट्री बनी थी उन्होंने हाईलाइट किया था गवर्नमेंट का कमिटमेंट कि भाई वो चा-, गवर्नमेंट चाहती है हम सोशल और इकोनॉमिक डिस्पैरिटीज़ जो भी है माइनॉरिटीज़ को लेके वो हम डिसॉल्व करना चाह रहे हैं, ये सरकार की कमिटमेंट को दिखाता है। लेकिन अभी भी चैलेंजेस तो हैं, है, भले गवर्नमेंट कोशिश तो कर रही है लेकिन अभी भी चैलेंजेस तो कंटिन्यू हो रखे हैं, अभी भी परसिस्ट कर रहे हैं माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के लिए। और ये दिखलाता है किस तरह से आज भी हमें सपोर्ट उनको देना पड़ेगा। मतलब बेसिकली बात ये हो रही है कि सरकार ने मिनिस्ट्री बना दी माइनॉरिटी अफेयर्स, जब मिनिस्ट्री बनाई तो इससे हमें पता लग गया कि भाई सरकार जो है बहुत ही सीरियस है माइनॉरिटीज़ के लिए। लेकिन आज भी जो है माइनॉरिटीज़ के लिए चैलेंजेस बहुत सारे बचे हुए हैं। तो इसलिए ये जो चैलेंजेस बचे हैं ये ज़रूर दिखलाते हैं कि आज भी उनको उसी तरह की सपोर्ट की ज़रूरत है, है ना। हम ये मानते हैं कि जो मिनिस्ट्री का जो रोल है स-, वक्त के साथ साथ बढ़ा है, वक्त के साथ रोल भी बढ़ा है और उसकी क्योंकि माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ की नीड्स भी बदली हैं, है ना। अब वेलफेयर स्कीम्स क्या क्या थी, तो वेलफेयर स्कीम्स की अगर आप बात कर लोगे तो एक थी एजुकेशनल एम्पावरमेंट स्कीम। पिछले दो डेकेड में सेंट्रल गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस करी है दस स्कीम जो कि पूरी जोर लगा के कोशिश कर रही है कि एजुकेशनल एम्पावरमेंट आप प्रोवाइड करो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ को लेके। प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम जो कि जिन्होंने पहले प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम कक्षा एक से दस तक थी, जिसमें स्कॉलरशिप अमाउंट हुआ करता था हज़ार रुपये से दस हज़ार सत्तर रुपये प्रति कैंडिडेट। अब जो है डिसकंटिन्यू कर दी गई है क्लासेस वन टू एट के लिए। अब वो सिर्फ क्लास नाइन्थ और टेंथ को ही कवर करती है प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम। फिर है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम, ऐसे बच्चों के लिए जो कि क्लास इलेवन से पीएचडी तक के लिए है ना। ये हाई हायर एजुकेशन को प्रमोट करती है और इसमें स्कॉलरशिप मिलती है तेईस सौ रुपये से पंद्रह हज़ार रुपये तक, है ना। और फंड जो थे बढ़ा दिए गए हैं इस फिस्कल ईयर में। अच्छी बात यह है कि 515 करोड़ से बढ़ा के एक हज़ार पैंसठ करोड़ रुपए फंड बढ़ा दिया है। फिर है merit cum means scholarship scheme, ये फोकस कर रहा है खासकर प्रोफेशनल और टेक्निकल कोर्सेज के ऊपर, खासकर यूजी पीजी इंस्टीट्यूशन के लिए। जो एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं वो अपनी पूरी कोर्स की जो फ़ी है वो रीइंबर्स करा सकते हैं। अब इसमें 2023-24 में फ़ंड जो है वो कम कर दिए गए हैं 44 करोड़, ठीक है। इस एजुकेशन उसमें फिस्कल ईयर में इसके फ़ंड को कम कर दिया गया। फिर है मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप, तो ये क्या करता है, ऑफर करता है फाइनेंशियल असिस्टेंस उनको जो एमफिल कर रहे हैं, फिर पीएचडी रिसर्च स्कॉलर्स हैं उनको। तो जूनियर जेआरएफ जो है, जूनियर रिसर्च फेलो जो है, उनको इकतीस हज़ार रुपये मिलते हैं पहले दो साल में मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप में। और जो सीनियर रिसर्च फेलो है उसको पैंतीस हज़ार रुपये मिलते हैं हर महीने बाकी टेन ईयर के लिए, है ना। इसकी वजह से कितने लोगों को फ़ायदा हुआ है, सिक्स सेवन ज़ीरो ज़ीरो, छः हज़ार लगभग कैंडिडेट्स को फ़ायदा हुआ है दो हज़ार चौदह पंद्रह से दो हज़ार इक्कीस बाईस में। लेकिन दो हज़ार बाईस में इसको कैंसिल कर दिया गया मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप स्कीम को। फिर है पढ़ो प्रदेश स्कीम। पढ़ो प्रदेश स्कीम का मेन मकसद क्या है, ओवरसीज़ एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज़ को प्रमोट करना, बाहर जाके, है ना। तो कोई भी अगर बाहर पढ़ना चाह रहा है उसके लिए वो एजुकेशनल लोन प्रोवाइड करती हैं। लेकिन 2022-23 में इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया। लेकिन जब ये 2006 में आई थी पढ़ो प्रदेश स्कीम, इससे लेकर अभी तक बीस हज़ार तीन सौ पैंसठ जो बेनिफिशियरीज हैं इन्होंने इसका फ़ायदा उठाया है। फिर है बेगम हज़रत महल नेशनल स्कॉलरशिप।
बेगम हज़रत महल नेशनल स्कॉलरशिप जो है खासकर उन मेरिटोरियस लड़कियों के लिए है जो कि हायर सेकेंडरी एजुकेशन परस्यू करना चाहती हैं। और ये किसके अंतर्गत आता है? ये ये Maulana Azad national fellowship education fund foundation. इस बार जो है ज़ीरो एलोकेशन मिली है इसके लिए, बेगम हज़रत महल नेशनल स्कॉलरशिप को ज़ीरो पैसे मिले हैं। उन लड़कियों के लिए थी जो कि बहुत ही मेरिटोरियस हुआ करती थी और हायर सेकेंडरी एजुकेशन को परस्यू करना चाहती थी। फिर है नया सवेरा स्कीम। नया सवेरा स्कीम की अगर आप बात करोगे तो फ्री कोचिंग वो प्रोवाइड करते हैं माइनॉरिटी स्टूडेंट्स को को कि वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को, टेक्निकल कोर्सेज को वो पूरा कर पाएँ, है ना। लेकिन इसको भी डिसकंटिन्यू कर दिया गया क्योंकि ये जो नया सवेरा स्कीम थी वो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 से अलाइनमेंट में नहीं थी वो, ठीक है, ये कह के तो ये नया सवेरा स्कीम भी चली गई। इसकी वजह से भाई दो हज़ार जो था एक पॉइंट उन्नीस लाख स्टूडेंट्स को फ़ायदा हुआ था, जिसमें बजट एलोकेशन था तीस करोड़ का दो हज़ार तेईस चौबीस में। फिर है S P M M scheme. S P M M scheme क्या है? Scheme for providing education to madrasas and minorities. ये कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड अम्ब्रेला स्कीम है, प्रोग्राम है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है जिसमें केंद्र पैसा दे रहा है, है ना। इसमें सब स्कीम भी एक आती है S P Q U Q E M, scheme for providing quality education in madrasas, quality education madrasas. तो इसमें क्या था, जो भी रिकॉग्नाइज मदरसास हैं इनको फंड मिलते थे ताकि वो एक मॉडर्न सब्जेक्ट्स को वो इंट्रोड्यूस कर पाए अपने मदरसास में। इसमें एलोकेशन इस बार कम कर दिया गया है, दस करोड़ कर दिया गया दो हज़ार तेईस चौबीस में। पहले दो हज़ार पिछले साल तक एक सौ साठ करोड़ था, अब इसको कम करके दस करोड़ कर दिया गया, बस सिर्फ दस करोड़ पैसे मिलेंगे इस स्कीम के लिए, जिसमें वो गवर्नमेंट कोशिश कर रही थी कि मदरसास में मॉडर्न सब्जेक्ट्स को वो लेकर आए। Scheme for providing education to madrasas and minorities. तो कितना बजट कम हुआ है ये हम देख लें। तो बेनिफिशियरी की अगर हम ट्रेंड की बात करेंगे तो जो बेनिफिशरीज जो हैं सेंट्रल एजुकेशन स्कीम्स की वो कम हो चुके हैं। 2019 और 2022 की अगर बात करोगे तो 7% ड्रॉप हो चुका है बेनिफिशरीज का, है ना। जो स्कॉलरशिप्स अवार्ड करी गई थी माइनॉरिटी स्टूडेंट्स को वो भी कम हो गई है। 2019-20 में 67 लाख अवार्ड करी गई थी जो कि कम होके 62 लाख ही बच गए हैं। और अगर आप M A N F beneficiaries की बात करोगे वो भी कम हो गए हैं 2580 से 2061। और जो लड़कियां थी बेगम हज़रत महल स्कॉलरशिप में उन वो भी 44% कम हो गई है पिछले तीन साल में, ठीक है। फिर है एक्सपेंडिचर डिक्लाइन। जितनी भी छः स्कीम अभी हमने बताई लगभग सभी पे जो है एक्सपेंडिचर कम हो चुका है। कितना? बारह पॉइंट पाँच परसेंट, बारह पॉइंट पाँच परसेंट एक्सपेंडिचर कम हो गया है, क्योंकि 2021-22 में 2186 करोड़ रुपए खर्च हुए थे और 2019-20 में 2498 रुपये खर्च हुए थे। फिर budget allocation for minority affairs, अगर आप बात करो कि माइनॉरिटी अफेयर्स के लिए तो उसके लिए भी जो बजट एलोकेशन है वो भी अड़तीस परसेंट कम हो चुका है। कि अगर आप बात जैसे आप देखो कि भाई 2023-24 के यूनियन बजट में सिर्फ तीन हज़ार नाइन्टी सेवन करोड़ ही एलोकेट हुए हैं और एजुकेशनल एम्पावरमेंट स्कीम्स को सिर्फ और सिर्फ one six eight nine crore, one six eight nine crore ही एक हज़ार छः सौ लगभग नब्बे करोड़ ही एलोकेट हुए हैं, है ना।
तो यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स की अगर आप बात करो, 2022-23 में 2500 करोड़ एलोकेट किया गया था ऐसी स्कीम्स में जिनका बहुत ही अंडर यूटिलाइजेशन है। देखो भाई, आपने दे भी दिए तो भी यूटिलाइज नहीं हो रहे हैं, है ना। मतलब सारी बात ये, आप दे रहे हो, आप एक तरफ आप कह रहे हो कि भाई आपने कम कर दिए, ठीक है, लेकिन जो हम दे रहे थे उसका क्या, दिए थे 2500 करोड़, यूटिलाइज ही नहीं हुए, है ना। तो रिवाइज्ड एस्टिमेट जो थी प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप की 556 करोड़ थी, और खर्चा कितना हुआ भाई, इन्होंने तो कहा कि पाँच सौ छप्पन करोड़ लग जाएंगे प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए, लेकिन खर्चा हुआ सिर्फ 43 करोड़ का। ऐसे ही जैसे पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप जो अभी हमने पढ़ा था उसके लिए एक्चुअल एक्सपेंडिचर हुआ सिर्फ 29 करोड़ का, और बजट कितना रखा गया था 515 करोड़ का। सोचो 515 करोड़ गए थे, यूज़ हुए सिर्फ 29 करोड़, बाकी सारे पैसे वापस चले गए। ऐसे ही अगर आप देखोगे merit cum means scholarship fund, इसमें भी आप देखोगे तो पिछले साल 365 करोड़ का था, लेकिन कितना हुआ 44 करोड़। तो grant in aid to M A E F भी कम हो गई 90 करोड़ से 1 लाख। तो बजट एलोकेशन ट्रेंड क्या चल रहा है, 2022 की सी बी जी ए रिपोर्ट ने हाईलाइट किया था कि एक डिक्लाइनिंग ट्रेंड चल रहा है पूरे बजट एलोकेशन का, खासकर माइनॉरिटीज़ के, के लिए, है ना। क्योंकि 2022-23 में जो भी एलोकेशन हुआ है वो माइनॉरिटीज़ की जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है उसको वो रिप्रेजेंट नहीं करता है, कम कर दिया बेसिकली पैसे जो हैं अब यूटिलाइज ही नहीं हो रहे हैं, है ना। तो इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशनल एड क्या है, क्या ज़रूरत क्यों है एजुकेशनल एड देनी माइनॉरिटीज़ के लिए, है ना। पहला है affirmative action necessity. Affirmative action बहुत ज़रूरी है। नीति आयोग का एक स्ट्रेटेजिक डॉक्यूमेंट जो आया था 2018 में, इन्होंने पूरे कहा हाईलाइट किया था कि किस तरह से हमें एफर्मेटिव एक्शन देना पड़ेगा अगर आप सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस को बढ़ाना चाहते हो, खासकर रिलीजियस माइनॉरिटीज़ को, स्पेशली मुस्लिम्स जो कि डिस्पैरिटीज़ फेस कर रहे हैं, तो उनके लिए आपको एफर्मेटिव एक्शन लाना ही पड़ेगा। फिर एजुकेशनल डिस्पैरिटी की अगर आप बात करोगे तो ये एजुकेशनल गैप तो है ही, मुस्लिम और जनरल पॉपुलेशन में बहुत तगड़ा नोटिसेबल एजुकेशनल गैप है जो कि आसानी से हम नोटिस कर सकते हैं कि मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन जो है एजुकेशन में वो हायर लेवल की एजुकेशन में वो गिरता चला जा रहा है, और इसकी इम्पैक्ट ऑन एनरोलमेंट भी है। अगर आप ऐसी स्कॉलरशिप जो है डिसकंटिन्यू करते रहोगे, इसकी वजह से और कम्युनिटी का जो एनरोलमेंट रेट है, जो बड़ी बड़ी एजुकेशन वो जो पाना चाह रहे हैं वो कम होता रहेगा। फिर है एजुकेशन डिस्पैरिटीज़ एंड डाटा की अगर हम बात करें, आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन, तो देखो भाई हाईएस्ट प्रोपोर्शन जो है आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की अगर आप बात करोगे तो वो सबसे ज़्यादा मुस्लिम में है। Out of school children 4.43% मुस्लिम है, हिंदू 2.73% है, चिल्ड्रन 1.52% है। किसके अकॉर्डिंग? सर्व शिक्षा अभियान के डाटा के अकॉर्डिंग अच्छा डाटा है, तो लगभग 4.43% जो है वो मुस्लिम है। फिर है हायर एजुकेशन एनरोलमेंट, ऐश 2020-21 ने शो किया था कि भाई lower enrolment of Muslim students in higher education decreasing from 5.5% in 2019-20 to 4.6%।
ऐश सर्वे 2020-21 में ये भी दिखाया था कि मुस्लिम स्टूडेंट्स का एनरोलमेंट भी कम हो चुका है। 2019-20 में वो 5.5 परसेंट था, जो कि घट के 4.6 परसेंट बच गया है 2020-21 में, ठीक है। ये ऐश सर्वे हो गया, आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन का हो गया, मुस्लिम 4.43 परसेंट है। फिर एनरोलमेंट स्टैटिस्टिक्स की बात करोगे कि जितने भी कॉलेज स्टूडेंट हैं, चार करोड़ कॉलेज स्टूडेंट में से 20 लाख से भी कम जो मुस्लिम्स हैं वो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में हैं। तो वे फॉरवर्ड क्या है भाई, नीति आयोग की रिकमेंडेशन को लागू करो, है ना। नीति आयोग ने सजेस्ट किया था कि भाई आप pre matric, post matric, merit cum means, M A N F, national overseas scholarship को आप लागू करो, है ना। एनुअल बढ़ा, एनुअल इंक्रीज़ करो। उन्होंने ये रिकमेंड किया था कि आप हर साल पंद्रह परसेंट जो है स्कॉलरशिप को बढ़ाओ दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए के बाद से, लेकिन ये तो कम हो गया, है ना। और लड़कियों पे फोकस करो कि दस, टेन परसेंट ईयरली इंक्रीज़, आप हर स्कॉलरशिप को हर साल दस परसेंट बढ़ाओ लड़कियों के लिए, खासकर अगर वो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ को बिलोंग करती हैं। सो थैंक यू. आज का एडिटोरियल डिस्कशन सारे कर लिए हमने टॉपिक। अब अच्छे से मन लगा के पढ़ो, अच्छे से ध्यान दे के पढ़ो, सारे डाटा को एक साइड नोट डाउन करते रहो, जॉट डाउन करते रहो, धीरे धीरे करके सारा कवर हो जाएगा। All the best, bye bye.